के लिए काम किया है, ठीक है। नमस्कार साथियों, तो current affairs की इस क्लास में मैं सोनवीर मलिक आपका स्वागत करता हूं। बच्चों अक्टूबर की करंट अफेयर है, आपको दिख रहा होगा अक्टूबर 2022 पार्ट वन है ना। पहले तो भाई अभी शुरू हो गई है मंथली। वैसे तो मैं आपको कह दूं कि कई बार ना ये आगे पीछे भी हो जाती है, थोड़ी डिले भी हो जाती है, तो क्लास रोज लेने की आप आदत डालो, ठीक है। रोज नहीं तो कम से कम जो रोज नहीं लेते वो वीकली ले लिया करो, है ना। जिस वीक की वीकली रिवीजन ज्यादातर होता ही है, एक आध का ना हो तो उस दिन डेली वाली क्लास देख ली। और फिर भी हालांकि कि हर वीक अब एक मंथ हम जरूर खत्म कर देंगे, ये देखते हैं, ठीक है। हर वीक जो है एक मंथ हम शायद मार्च मार्च में सारे खत्म हो जाए। तो आज देख लेते हैं अक्टूबर 2022 पार्ट वन लिखा है। <laughs> ये आज जो है दो पार्ट में है क्लास, पार्ट वन और पार्ट टू भी आज ही हो जाएगा। अगर आप सोचो कि भाई ये पार्ट वन क्यों लिखा है, पार्ट वन में जो मेरे हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो लगभग एक साल तक जिनकी वैलिडिटी बनती है, <laughs> यानी एक साल तक भी पूछे जा सकते हैं, पंद्रह महीने तक भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, वो पार्ट वन में रखे हैं बच्चों। और जो पार्ट टू है वो मेरे हिसाब से थोड़े से कम महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण तो है तभी इस क्लास में शामिल है, लेकिन पहले पार्ट की अपेक्षा उतने ज्यादा नहीं है बच्चों, और लगभग सात आठ महीने तक उनसे पूछा जा सकता है सवाल, सात आठ नौ महीने तक, एक साल तक उनकी वैलिडिटी नहीं खींचेगी, ठीक है। क्लियर है? चलें आगे, तैयार हो आप? दो घंटे ढाई घंटे के आसपास की क्लास रहेगी, तो भाई थोड़ा सा तैयार होकर ही चलनी है, शुरू करनी है, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं पहले सवाल के साथ। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है सारे के सारे। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022, जो स्वच्छता का एक सर्वेक्षण होता है, जो बच्चों क्लीनलीनेस का एक सर्वे होता है, मंत्रालय आपको पता ही है शहरी और आवासीय कार्य मंत्रालय से आयोजित करता है बच्चों, ठीक है, आयोजित। तो एक लाख से अधिक आबादी में सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? इंदौर। लगातार कौन से साल बच्चों? छठे साल, लगातार छठे साल एक लाख से अधिक आबादी वाले जो शहरों में है। दो कैटेगरी है इसमें बच्चों। दूसरा है एक लाख से कम आबादी में सबसे स्वच्छ शहर है पंचगनी बच्चों। क्या है? सबसे स्वच्छ एक लाख से कम आबादी में, याद रखना दोनों में, एक लाख से अधिक आबादी में इंदौर है, एक लाख से कम आबादी में सबसे स्वच्छ है पंचगनी। पहली बार किसी शहर को सेवन स्टार कचरा मुक्त शहर की क्या दी गई बच्चों? रेटिंग दी गई है, और वो भी इंदौर को दी गई है, ठीक है। पहली बार किसी शहर को सेवन स्टार कचरा मुक्त शहर की दी गई है बच्चों, वो भी किसमें? इसी में दी गई है, ठीक है, वो भी इसी को दी गई है। एक लाख से ज्यादा जनसंख्या में, अब देखो एक लाख से ज्यादा जनसंख्या में आपने शहर देख लिया, अब गंगा टाउन यानी जो गंगा के किनारे हो वो कौन सा है बच्चों? वो हरिद्वार एक लाख से ज्यादा में और बिजनौर एक लाख से कम में, ठीक है। जैसे यहां पर अगर गंगा टाउन की बजाय शहर होता तो आपका यहां एक लाख से कम में पंचगनी था और यहां बच्चों एक लाख से ज्यादा में इंदौर था, ठीक है, इंदौर था। ये आपको क्लियर होना चाहिए, लगातार छठे साल इंदौर ये रहा है बच्चों, ठीक है। चलो बिल्कुल ये एसएससी, एमटीएस, सीजीएल, सीएचएसएल सबके लिए क्लास है बच्चों, इसीलिए तो इसको मंथली रखा है कि हर एग्जाम के लिए जरूरी है। और एमटीएस और सीजीएल जिनका अभी आ रहा है, सीएचएसएल, उनके लिए तो बहुत मस्त क्लास है, ये जरूरी है लेनी, ठीक है। चलो, हाल ही में महिला व पुरुषों को समान मैच फीस देने का ऐलान किया है, किसने किया है? आपसे पूछा जाएगा बच्चों कि हाल ही में महिला व पुरुषों को समान match fees for all competitive exams, मैंने लिखा है ना इसलिए फॉर ऑल, हर एग्जाम में जिसमें अक्टूबर की क्लास ली जाएगी बच्चों, अक्टूबर की पूछी जाएगी, उसमें ये सब पूछी जाएगी। तो बीसीसीआई ने किया है, टेस्ट मैच में कितनी फीस दी जाएगी अब महिलाओं को? पंद्रह लाख दी जाएगी बच्चों एक टेस्ट मैच खेलने की। वनडे में भी छह लाख जो है बराबर हो गई अब, यानी कि पुरुषों को भी यही फीस दी जाती है, महिलाओं को भी यही। वनडे में बच्चों ये यही फीस दी जाती है। टी ट्वेंटी में तीन लाख रुपए, ठीक है, याद रखना है। टेस्ट मैच में फीस पूछ ले पंद्रह लाख है, वनडे में पूछ ले छह लाख है, टी ट्वेंटी में पूछ ले तीन लाख है। हाल ही में किसने पुरुष और महिला खिलाड़ियों को समान फीस देने का निर्णय लिया है? बीसीसीआई ने लिया है बच्चों, इसने बीसीसीआई ने। और सबसे पहले समान फीस कौन से बोर्ड ने दी थी? न्यूजीलैंड ने दी थी बच्चों, ठीक है, <laughs> न्यूजीलैंड ने दी थी सबसे पहले। चलो <coughs> पहले सवाल पर पहुंचते हैं। डब्ल्यूआईपीओ का ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जो है 2022 में, उसका भारत में, उसमें भारत का स्थान, यानी ग्लोबल लेवल पर इनोवेशन को अपनाने के मामले में, नई नई चीजों को अपनाने में, नवाचार को अपनाने में भारत का कौन सा स्थान है? चालीसवां स्थान है भारत का। कौन जारी करता है इस इंडेक्स को बच्चों? World intellectual property organisation, world intellectual property organisation WIPO इसे जारी करता है। भारत की चालीसवीं रैंक है, 2015 में इक्यासी रैंक थी, इक्यासी यानी 15 से लेके अब तक हमने नई नई चीजों को अपनाने में बहुत ज्यादा क्या किया है, बेहतरीन प्रदर्शन बच्चों किया है, ठीक है। चलो, जिनेवा में है डब्ल्यूआईपीओ का मुख्यालय और इसमें एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं। किस भारतीय राज्य ने दुनिया का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क, इसमें तो ज्यादा कुछ पूछेगा ही नहीं, सिंपल ये पूछेगा बच्चों कि भाई ये जो है हरियाणा, ठीक है, हरियाणा ने सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क विकसित करने की क्या की है बच्चों, घोषणा की है, और ये अरावली रेंज में किया जाएगा। कहां पर? अरावली रेंज में किया जाएगा। और हरियाणा में ही उत्तर भारत का, उत्तर भारत का पहला Nuclear power plant, nuclear power plant, उत्तर भारत का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट भी कहां पर? हरियाणा में। कौन कौन सी जगह पर हरियाणा में, जल्दी बताओ, हरियाणा में कौन सी जगह पर? गोरखपुर, बिल्कुल ठीक है बच्चों, है ना, गोरखपुर। गोरखपुर एक गांव है। क्या है बच्चों? गोरखपुर एक गांव है हरियाणा में। किसको विभिन्न वर्षों के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार बच्चों 2019 के लिए शैलेंद्र सिंह को, 2020 के लिए आनंद मिलिंद को, 2021 के लिए किसको बच्चों? कुमार शानू को। तो लता मंगेशकर राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है इन तीनों को, ठीक है। किनको किया गया है? इन तीनों को किया गया है। हाल ही में किसका डार्ट अंतरिक्ष यान दुनिया के पहले ग्रह रक्षा परीक्षण में क्षुद्र ग्रह से टकराया है? तो एस्टेरॉयड से टकराया है बच्चों एक स्पेसक्राफ्ट। वो क्यों टकराया है? कि जो पृथ्वी की तरफ एस्टेरॉयड आ रहा है ना, उसकी दिशा बदलने के लिए, उसकी दिशा बदलने के लिए स्पेसक्राफ्ट उससे टकराया, जिससे वो पृथ्वी से इधर या इधर चले जाए, ठीक है। चलो, तो ये हो जाएगा कौन सा? नासा। ये क्या है बच्चों? नासा। कौन से राज्य ने 2022 में 36वें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी की है? कौन से राज्य ने की है बच्चों? तो 36वें राष्ट्रीय खेल गुजरात में हुए हैं। 35वें कहां हुए थे बच्चों? 35वें 2015 में हुए थे। कहां हुए थे? केरल में हुए थे, ठीक है। सैंतीसवें कहां होंगे? सैंतीसवें 2023 में होंगे और कहां पे होंगे बच्चों? गोवा में आयोजित किए जाएंगे। कहां पर? गोवा में आयोजित किए जाएंगे, ठीक है। चलो, कौन से यान का इसरो से संपर्क अभी समाप्त हुआ है? तो बच्चों मंगलयान जो है, जो कि भारत का 2014 में लॉन्च हुआ था, इसरो से उसका समाप्त हो गया है। इसरो से उसका अभी हाल ही में समाप्त हो गया है संपर्क, ठीक है। तेलंगाना राष्ट्रीय समिति का नया नाम क्या है? भारत राष्ट्र समिति है। तेलंगाना राष्ट्र समिति का नया नाम भारत राष्ट्र समिति है। सीबीडीसी हाल ही में चर्चा में था, इसकी फुल फॉर्म क्या है? C for central, B for bank, D for digital, C for currency. आपको पता होगा आरबीआई डिजी रूपी नाम से क्या खोल रहा है बच्चों, अपनी क्या शुरू कर रहा है? तो ये एक जो क्या है ना बच्चों, ऑनलाइन करेंसी टाइप बोल सकते हो आप, ठीक है, डिजिटल करेंसी है ना, जो कि जो पेपर करेंसी की तरह ही जिसकी वैल्यू होगी। आरबीआई जिस पे क्या रखेगा, नजर भी रखेगा, आरबीआई द्वारा रेगुलेट भी होगी, बस वो पेपर करेंसी नहीं होगी, ठीक है। तो ये हो गया डिजिटल रूपी या डिजी रूपी बच्चों। चलो, Times Higher Education World University ranking, बच्चों ये वर्ल्ड है, ठीक है, ये वर्ल्ड है, इसे कर लेना ठीक। तो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग जो आई है टाइम्स हायर एजुकेशन की, वो रैंकिंग में उसमें 1799 टोटल जो है संस्थान लिए गए हैं। 1799 से भारत के कितने हैं? 75 हैं, लेकिन टॉप 250 में भारत का कोई भी नहीं है। टाइम्स हायर एजुकेशन में टॉप 250 में कौन है? भारत का कोई भी नहीं है बच्चों, ठीक है। और 251 से 300 में भारत का है आईआईएससी बंगलुरु। कौन है? आईआईएससी बंगलुरु है इसमें भारत का, ठीक है बच्चों, इसमें है भारत का। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में सबसे ऊपर स्थान, मतलब भारत का स्थान कौन सा है? 107वां। उसमें सबसे नीचे किसकी रैंकिंग है बच्चों? यमन की है। किसकी है? यमन, ठीक है। 12वीं महारत्न कंपनी हमारी कौन सी बनी है? आरईसी लिमिटेड। आरईसी लिमिटेड जो है इसको क्या बोलते हैं? रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड बच्चों बोलते हैं। महारत्न बनने के लिए क्या-क्या होनी चाहिए कंपनी? देखो महारत्न आपको पता है सबसे नीचे के लेवल पे सरकारी कंपनी मिनी रत्न, फिर नवरत्न, फिर महारत्न। तो महारत्न बनने के लिए क्या होना चाहिए? एक तो वो नवरत्न कंपनी हो, पहले से ही नवरत्न हो बच्चों, स्टॉक एक्सचेंज में उसका नाम हो, और पिछले 3 सालों में उसका औसत सालाना टर्नओवर 25,000 करोड़ से अधिक, जो सालाना वो टर्नओवर उसका आता है औसत सालाना 25,000 से अधिक होना चाहिए। यानी किसी बार 20 भी हो तो एक बार 30 भी होना चाहिए, 25 एवरेज होना चाहिए बच्चों, ठीक है। औसत नेटवर्थ कितनी होनी चाहिए उसकी? 15,000 करोड़ से अधिक। यानी किसी साल उसकी अगर कंपनी की कीमत 18,000 करोड़ थी, किसी साल 12,000 करोड़, किसी साल 15,000 करोड़, तो कुल मिला के एवरेज उसका 15,000 करोड़ उसकी नेटवर्थ होनी चाहिए औसत हर साल। और औसत लाभ उसका, शुद्ध लाभ, नेट प्रॉफिट, वो होना चाहिए 5,000 करोड़ से अधिक 3 साल में औसत। तो ये इसके लिए शर्त है बच्चों, क्या है? <laughs> ये शर्त है, ये शर्त, ठीक है। और अब हमारे पास महारत्न कंपनी कितनी है? अब हमारे पास 12 कंपनी है। किस कोर्ट ने विवाहित और अविवाहित सभी महिलाओं को गर्भपात का अधिकार दिया है? <laughs> सुप्रीम कोर्ट ने दिया है। किसको बच्चों? सुप्रीम कोर्ट ने अविवाहित और मही सभी को, ठीक है। किस भारतीय महिला ने यूएन का एसडीजी यानी sustainable development goals action award जो होता है ना, यूएन एसडीजी अवार्ड में चेंज मेकर नाम से एक जो पुरस्कार दिया जाता है वो जीता है। तो चेंज मेकर वाला अवार्ड किसने जीता है बच्चों? सृष्टि बख्शी ने। किसने? सृष्टि बख्शी ने। ये रुचिरा कंबोज कौन है? ये यूएन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि हैं। कौन है? यूएन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि हैं। ये हो गई सृष्टि बख्शी। किस राज्य ने राज्य योजना आयोग की जगह राज्य परिवर्तन आयोग बनाने की घोषणा की है? बच्चों जिस सवाल पर ज्यादा टाइम देने की जरूरत होगी उस पर ज्यादा टाइम देंगे, और जिस पे केवल सिंपल सवाल बनता है उस पे कम टाइम देंगे, ठीक है? क्लियर है? अगर क्लियर है तो एक बार थम्स अप कर दो सारे के सारे। तो बच्चों ये है उत्तर प्रदेश, इसने <laughs> राज्य का जो योजना आयोग था उसकी जगह जैसे नीति आयोग बना है ना, उसी की तर्ज पर बच्चों राज्य परिवर्तन आयोग जो है उसे गठित करने का निर्णय लिया है। हाल ही में किसने नई दिल्ली में स्वच्छ सर्वेक्षण के पुरस्कार प्रदान किए हैं? तो बच्चों ये किए थे हमारी राष्ट्रपति ने, ठीक है, राष्ट्रपति। राज्यों में पहला स्थान किसका आया है? मध्य प्रदेश का आया है राज्यों में पहला स्थान बच्चों। छोटे राज्यों में त्रिपुरा का, राज्यों में मध्य प्रदेश का, छोटे राज्यों में त्रिपुरा का पहला स्थान आया है बच्चों, ठीक है। चलो एक लाख से अधिक आबादी में लगातार छठी बार किसका आया है? तो लगातार छठी बार आया है इंदौर का। स्वंते पाबो ने किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जीता है? तो आपको बताया था सुनते पाबो, पा मूवी देखी थी ना, चिकित्सा की जरूरत थी, ठीक है, तो ये हो गई चिकित्सा की बच्चों, है ना, इन्होंने जीता है स्वंते पाबो ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसको सलाह देने के लिए युवा 2.0 योजना शुरू की है? तो युवा 2.0 योजना जो है वो शुरू की गई है किसके द्वारा बच्चों? कि, किसके द्वारा? वो शिक्षा मंत्रालय के द्वारा युवा लेखकों को सलाह देने के लिए, युवा लेखकों को सलाह देने के लिए की गई है बच्चों। इंडियन एयरफोर्स में शामिल किए गए पहले made in India light combat helicopter का नाम क्या है? पहला made in India light combat helicopter जो है उसका नाम क्या है बच्चों? प्रचंड है, जिसे किसमें शामिल किया गया है? इंडियन एयर इंडियन एयरफोर्स में शामिल किया गया है। ये किस कंपनी ने बनाया है बच्चों? H A L, Hindustan Aeronautics Limited ने ये बनाया है। कौन सा केंद्रीय मंत्रालय युवा 2.0 योजना से जुड़ा हुआ है बच्चों? ठीक है, 2.0 से जुड़ा हुआ है क्या? शिक्षा मंत्रालय, युवा लेखकों को सलाह देने के लिए। युवा की फुल फॉर्म क्या है? Young upcoming and versatile authors. Young upcoming and versatile authors जो है इसकी फुल फॉर्म है बच्चों। भौतिकी का नोबेल पुरस्कार तीन लोगों को मिला है। किसको? तीन लोगों को मिला है, है ना। एलन एस्पेक्ट है इसमें, एलन एस्पेक्ट बच्चों, नंबर दो जॉन एफ क्लोजर हैं और नंबर तीन है एंटोन जिलिंगर। कौन है? एंटोन जिलिंगर बच्चों, ठीक है। तो इन वैज्ञानिकों ने क्या किया? क्वांटम सूचना के आधार पर नई तकनीक का रास्ता साफ किया इन्होंने, इसलिए इन्हें भौतिकी का नोबेल यानी फिजिक्स का नोबेल मिला है इन तीनों को बच्चों। फीबा महिला बास्केटबॉल विश्व कप में चीन को हराकर ग्यारहवीं बार विश्व खिताब यानी वर्ल्ड टाइटल जीता है किसमें? महिला बास्केटबॉल विश्व कप में। तो ये जीता है यूएसए ने। किसने जीता है? यूएसए ने बच्चों। चुनाव आयोग ने नेशनल आइकॉन अपना किसको बनाया है बच्चों? पंकज त्रिपाठी को। बच्चों जब हम रोज या <laughs> उसमें क्लास लेते हैं ना, रोज या वीकली, जब हम वीकली क्लास लेते हैं, चलो, तो जब हम वीकली क्लास लेते हैं ना तो क्या होता है, तब हमारी, या रोजाना की क्लास लेते हैं तब हमारी साथ के साथ तैयार हो जाती है करंट अफेयर, ठीक है। लेकिन अगर हम क्या करेंगे, अगर हम बच्चों केवल <laughs> मंथली लेंगे ना तो फिर हमें खुद से मेहनत थोड़ी सी उसमें करनी पड़ेगी। तो अभी आपको देखना है कि आपको मंथली क्लास लेनी है, रोजाना लेनी है, तो थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। इसलिए क्लास में जो याद करने वाली बात है वो हमारी मंथली क्लास पे लागू नहीं होती है बच्चों, ठीक है। चलो, तो नेशनल आइकॉन बनाया गया है पंकज त्रिपाठी को। किस राज्य की कैबिनेट ने नाथ पाई के नाम पर चिपी हवाई अड्डे का नामकरण किया है? तो ये किया है बच्चों महाराष्ट्र के द्वारा, ठीक है। महाराष्ट्र के द्वारा नाथ पाई के बच्चों क्या किया है, बैरिस्टर नाथ पाई के नाम पर रख दिया गया है चिपी ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम। वेदांता के संस्थापक हैं अनिल अग्रवाल। उनको किस देश में ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो कनाडा में उनको ग्लोबल इंडियन अवार्ड नाम से सम्मानित किया गया है बच्चों। स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार में किस शहर ने पहला स्थान प्राप्त किया है? इंदौर ने पहला स्थान प्राप्त किया है बच्चों। राज्य में मध्य प्रदेश ने किया है। 2 अक्टूबर 2022 को किस राज्य ने Mahatma Gandhi rural industrial park योजना का प्रदेश व्यापी शुभारंभ किया है? Mahatma Gandhi rural industrial park योजना जो है वो शुरू की है किसने? छत्तीसगढ़ ने शुरू की है, ठीक है। यानी रूरल क्षेत्र में भी इंडस्ट्रियल पार्क लगाए जाएंगे, जहां पर इंडस्ट्री लगेंगी बच्चों, ये शुरू की गई है छत्तीसगढ़ के द्वारा। शरणार्थियों के लिए संयुक्त राष्ट्र के उच्चायुक्त द्वारा जो एक नानसेन पुरस्कार दिया जाता है, क्योंकि शरणार्थियों के लिए उन्होंने बहुत काम किया, तो नानसेन पुरस्कार किसको दिया गया है बच्चों? एंजेला मर्केल को। किसको? एंजेला मर्केल जर्मनी की पूर्व चांसलर हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस शहर में महिला उद्यमियों के लिए एक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म हर स्टार्ट लॉन्च किया है? क्या लॉन्च किया है बच्चों? हर स्टार्ट। तो ये अहमदाबाद में शुरू किया गया है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा बच्चों, ठीक है। ये महिला उद्यमियों को समर्पित एक मंच होगा, तो महिला उद्यमियों को स्टार्टअप वगैरह अगर वो शुरू करती हैं तो उनकी मदद करेगा, नवाचार यानी इनोवेशन को अपनाने में उनकी मदद करेगा, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। चलो, साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसने जीता है इस बार? तो साहित्य का इस बार जीता है एनी एर्नॉक्स ने। किसने जीता है बच्चों? एनी एर्नॉक्स ने जीता है साहित्य का पुरस्कार। अंतरिक्ष की यात्रा करने वाली पहली मूल अमेरिकी महिला, पहली मूल बच्चों, ठीक है, वहीं की जो है नेटिव, तो वो है निकोल मान। कौन है? <laughs> निकोल मान है पहली मूल अमेरिकी महिला। फैजाबाद कैंट का नाम बदलकर क्या किया गया है बच्चों?
अयोध्या कैंट नाम कर दिया गया है फैजाबाद कैंट का नाम। उससे पहले बच्चों अयोध्या किया गया था फैजाबाद जिले का नाम, ठीक है, फैजाबाद जिले का नाम। ईरानी ट्रॉफी किसने जीती है, जल्दी बताओ। तो ईरानी ट्रॉफी जीती है रेस्ट ऑफ इंडिया ने, ठीक है, रेस्ट ऑफ इंडिया ने। ये किस किस के बीच खेली जाती है? ईरानी ट्रॉफी खेली जाती है रणजी ट्रॉफी के विजेता और बाकी के भारत के बीच में बच्चों। तो 2019-20 में सौराष्ट्र ने जीती थी रणजी ट्रॉफी, 19-20 में बच्चों, ठीक है। तो 19-20 के बाद ईरानी हो ही नहीं पाई थी, फिर कोविड आ गया। तो ये वो वाली है ना, ये उसके लिए खेली गई है अभी, ठीक है, ये उसके लिए खेली गई है। इस बार भी 2021-22 की भी किसने जीती है बच्चों? ये 2021-22 की रणजी ट्रॉफी वो भी सौराष्ट्र ने जीती है। वो भी किसने जीती है? सौराष्ट्र ने, याद रखना है। स्तन कैंसर जागरूकता माह, तो माह तो शुरू होता है 1 से 31 अक्टूबर बच्चों, यानी अक्टूबर में क्या बच्चों, अक्टूबर में स्तन कैंसर जागरूकता माह जो है मनाया गया था, ठीक है। कब? अक्टूबर में। किसके लिए? जागरूकता फैलाने के लिए। किस देश में नया भव्य हिंदू मंदिर खुला है? तो अभी हाल ही में यूएई में भव्य हिंदू मंदिर बच्चों खुला है, ठीक है। बिलासपुर का जो अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान है, ये कौन सा बिलासपुर है जहां पे अभी एम्स बना था? तो ये छत्तीसगढ़ वाला नहीं है बच्चों, ये हिमाचल प्रदेश वाला है। कहां वाला है? हिमाचल प्रदेश वाला। तो इसको किस नाम से जाना जाएगा? ग्रीन एम्स के नाम से इसे जाना जाएगा। किस नाम से? ग्रीन एम्स। तो बच्चों किसे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने चार ने साल का सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर चुना है? वो संस्था जो इंटरनेशनल लेवल पर हॉकी को रेगुलेट करती है उसे बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ, फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी बच्चों, ठीक है। तो पी आर श्रीजेश को बेस्ट गोलकीपर का अवार्ड इसमें दिया गया है। सविता पूनिया को महिलाओं की कैटेगरी में दिया गया है। दोनों ने लगातार दूसरी साल ये अवार्ड जीता है। पिछले साल भी बेस्ट गोलकीपर और बेस्ट महिला गोलकीपर भारत की थी बच्चों, इस बार भी क्या है, भारत की ही है, ठीक है। FIH women's rising star of the year 2021 किसे चुना गया है बच्चों? विमेंस राइजिंग स्टार यानी महिलाओं की श्रेणी में उभरती हुई खिलाड़ी कौन रही हैं? तो क्या मुमताज खान भारत की, क्या भारत की मुमताज खान? बिल्कुल बच्चों, राइजिंग स्टार यानी कि उभरती महिला वार्षिक खिलाड़ी बनी है मुमताज खान बच्चों। भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है, आपको पता है, 8 अक्टूबर को, ठीक है, 8 अक्टूबर को। इसका आदर्श वाक्य क्या है वायुसेना का? <coughs> Touch the sky with glory, touch the sky with glory बच्चों। नालागढ़ जहां 350 करोड़ रुपए का मेडिकल डिवाइस पार्क बनाया जाना है, वो कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। कहां पे बच्चों? हिमाचल प्रदेश में। शांति का नोबेल पुरस्कार किसको मिला है इनमें से? तो बच्चों एलेस बिलियालियास्की, एलेस बियालियास्की को मिला है शांति का नोबेल, साथ में दो संस्थाओं को भी मिला है, एक तो मेमोरियल है रशिया की संस्था और सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी कहां की है? यूक्रेन की है बच्चों, ठीक है। मेमोरियल कहां की है? ये संस्था है रशिया की, और सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी है यूक्रेन की, इनको भी साथ में दिया गया है ये पुरस्कार दोनों को, ठीक है। योगासन में स्वर्ण जीतने वाली पहली एथलीट ये बनी है बच्चों पूजा पटेल। आपको पता है जो 36वें गेम हुए राष्ट्रीय खेल गुजरात में, तो वहां पर पूजा पटेल ने जीता योगासन में स्वर्ण, और योगासन 2022 में पहली बार ही इन खेलों में शामिल किया गया था। जब पहली बार ही शामिल किया गया तो पहली बार ही यह पदक किसी को भी दिया गया है, ठीक है। चलो, किस टेनिस खिलाड़ी ने 2022 में तेल अवीव ओपन, तो नोवाक जोकोविच ने तेल अवीव ओपन जीता। 2022 के जितने भी क्या होते हैं बच्चों जो ग्रैंड स्लैम होते हैं, तो उन ग्रैंड स्लैम में से एक और जीता था इन्होंने, एक ग्रैंड स्लैम भी इन्होंने जीता था। कौन सा जीता था इन्होंने? जीता था बच्चों कौन सा? विंबलडन। विंबलडन जो है इन्होंने जीता था नोवाक जोकोविच ने। और तेल अवीव ओपन होता है इजराइल में। किस राज्य का मामल्लापुरम है उसने विदेशी पर्यटकों के मामले में ताजमहल को पीछे छोड़ दिया बच्चों? तो तमिलनाडु का जो मामल्लापुरम है जिसे महाबलीपुरम भी कहते हैं, क्या? महाबलीपुरम, उसने ताजमहल को भी पीछे छोड़ दिया विदेशी पर्यटकों के मामले में, ठीक है, विदेशी पर्यटकों के मामले में। किस गांव को भारत का पहला 24/7 सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया है? तो मोढेरा को किया गया है, ठीक है। कौन से जिले में है? गुजरात के में, मेहसाणा जिले में है। गुजरात का जो मोढेरा है भारत का पहला 24/7, ये यानी 24 घंटे सातों दिन सौर ऊर्जा से ही चलती है इसकी जितनी भी एनर्जी रिक्वायरमेंट है बच्चों। मेड इन इंडिया ड्रोन है एक ड्रोनी या द्रोनी, उसका निर्माण किस कंपनी द्वारा किया गया है? गरुड़ एयरस्पेस के द्वारा किया गया है। इसे किसने लॉन्च किया था? तो इसका नाम है द्रोणी या द्रोणी, तो ये धोनी है ना, किसने लॉन्च किया है? एम एस धोनी ने इसे लॉन्च किया है बच्चों। मुलायम सिंह यादव, उनका निधन हो गया। किस राज्य के थे बच्चों वो? पूर्व मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे मुलायम सिंह यादव। किस देश ने सूर्य के रहस्यों को जानने के लिए काफो वन उपग्रह लॉन्च किया है? काफो वन जो है चीन ने लॉन्च किया है बच्चों, है ना। किसके लिए है ये? सूर्य के रहस्यों को जानने के लिए। जैसे भारत भी आदित्य एल वन नाम से एक मिशन भेजेगा, किसके लिए बच्चों? सूर्य के लिए। भारत का पहला सूर्य मिशन रहेगा आदित्य एल वन।
मलखंब को किस राज्य का राज्य खेल यानी स्टेट स्पोर्ट घोषित किया गया है बच्चों? मध्य प्रदेश का घोषित किया गया है मलखंब को, याद रखना है, ठीक है, मलखंब को। आजकल इस खेल को खूब बढ़ावा दिया जा रहा है बच्चों। भारतीय खेल प्राधिकरण और एनटीपीसी संयुक्त रूप से एक वाटर स्पोर्ट्स सेंटर बच्चों ये जो है इन्होंने बनाया है, उद्घाटन किया है एनटीपीसी ने और इन्होंने बच्चों बनाया है, ठीक है। कहां पर बनाया है? <laughs> ये बनाया है हिमाचल प्रदेश में। कहां? हिमाचल प्रदेश में, याद रखना है बच्चों। चलो, टेलीमानस पहल जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया वो किस क्षेत्र से संबंधित है? तो बच्चों ये, ये जो है ना टेलीमानस, ये मानस का मतलब क्या है? मैं मानस का मतलब क्या है? देखो, mental health assistance and networking across states, यानी मानस ये जो है ना मनुष्य की किसके बच्चों, जो मानसिक जो वो है, मानसिक स्वास्थ्य है, उसे बनाए रखने के लिए टेलीमानस पहल शुरू की गई है, ठीक है। किसके द्वारा शुरू की गई है? केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा ये शुरुआत की गई है बच्चों, ठीक है। चलो, 36वें राष्ट्रीय खेलों में पुरुषों की जो 100 मीटर फ्री स्टाइल तैराकी है उसमें स्वर्ण पदक किसने जीता है? ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें इन्होंने बनाया है बच्चों क्या, इसमें इन्होंने बनाया है रिकॉर्ड श्रीहरि नटराज ने, ठीक है बच्चों। 100 मीटर में श्रीहरि नटराज ने बनाया है रिकॉर्ड। अक्टूबर 2023 में 37वें राष्ट्रीय खेल होंगे, कहां पर होंगे बच्चों? क्या गोवा में होंगे? बिल्कुल, ये गोवा में आयोजित किए जाएंगे। क्लब फुटबॉल में 700 गोल दागने वाला पहला खिलाड़ी कौन बना है बच्चों? तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो। कहां के हैं ये? पुर्तगाल के हैं, ठीक है बच्चों, पुर्तगाल के। बच्चों बस वही सवाल रखे हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है, फालतू का कचरा रखा नहीं है। और जिस सवाल में ज्यादा कुछ बताने के लिए नहीं है उसमें बताएंगे नहीं, जिसमें कुछ समझाने का होगा उसमें समझाएंगे भी, ठीक है। तो ध्यान रखना है, जहां केवल फैक्ट याद करना है उस पर थोड़ा सा काम आपको साथ-साथ करना है, ठीक है, थोड़ा सा काम आपको करना उसमें पड़ेगा। चलो, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है बच्चों 11 अक्टूबर को, याद करना है आपको। इस बार की थीम क्या थी? Our time is now, our rights our future. Our time is now, our rights our future इस बार की थीम थी। ICC player of the month जीतने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर, यानी इनसे पहले किसी ने नहीं जीता बच्चों। ICC player of the month शुरुआत जिसकी हुई थी जनवरी 2021 में। इस अवार्ड की शुरुआत कब हुई थी? जनवरी 2021 में। वो महीना बच्चों जब मैंने करंट अफेयर पढ़ाना शुरू किया था, 4 जनवरी 2021 से, ठीक है, 4 जनवरी 2021 से शुरू किया था करंट अफेयर पढ़ाना, उसी मंथ से शुरुआत हुई थी। कब, किसकी बच्चों? ICC player of the month की, ठीक है, उसी मंथ से हुई थी बच्चों शुरुआत, याद रखना है। संयुक्त अरब अमीरात का शीर्ष अल्टरनेटिव मेडिसिन अवार्ड किस शिक्षाविद ने जीता है? यूएई का टॉप अल्टरनेटिव मेडिसिन अवार्ड, यानी किसी मेडिसिन के बदले में जो कोई दूसरी मेडिसिन यूज जो की जा सकती है उसके लिए अवार्ड दिया जाता है, तो ये दिया गया है बच्चों वजाहत हुसैन को। किसको? वजाहत हुसैन को ये दिया गया है। देखो बच्चों, भारत में जो जनगणना होती है ना, तो उसके जो सबसे बड़े ऑफिसर होते हैं उन्हें हम बोलते हैं registrar general and census commissioner of India, यानी भारत के महापंजीयक और जनगणना आयुक्त। तो वो अभी बदले हैं, पहले विवेक जोशी थे। कौन कौन जानता था कि पहले विवेक जोशी थे बच्चों? <laughs> पहले विवेक जोशी। तो मृत्युंजय कुमार नारायण, मृत्युंजय कुमार नारायण बच्चों भारत के नए registrar general and census commissioner कौन थे? मृत्युंजय कुमार नारायण, याद रखना है, ठीक है। अब नए बने हैं, कौन बने हैं नए? मृत्युंजय कुमार नारायण बच्चों। चलो बच्चों, जब करंट अफेयर मैंने पढ़ाना शुरू किया उससे पहले मैं कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाता था, याद है किसी को कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाता था उससे पहले? चलो बताओ एक बार जरा, थोड़ा सा आपको रेस्ट भी मिल जाएगा। हाँ, रोहित कश्यप कह रहे हैं जी इंग्लिश, सौम्या को भी पता है। चलो इंग्लिश बिल्कुल, अच्छा बहुत सारे बच्चों को पता है इसका मतलब, चलो ठीक है। हाँ बच्चों, <laughs> पहले इंग्लिश पढ़ाता था, ठीक है। भारत के नए महापंजीयक और जनगणना आयुक्त जो हैं, registrar general and census commissioner हैं मृत्युंजय कुमार नारायण। कौन है बच्चों? मृत्युंजय कुमार नारायण। अभी कुछ निधन हुए हैं, जैसे मुलायम सिंह यादव, मैंने आपको बताया था मुलायम सिंह यादव का हाल ही में निधन हुआ था। और बच्चों तुलसा तोती, तुलसा तोती का भी निधन हुआ है अभी हाल ही में, ठीक है। तुलसा तोती का भी अभी हाल ही में निधन हुआ है। और आप जानते हो वो भारत के विंडमैन हैं, भारत के विंडमैन, भारत के विंडमैन उन्हें कहा जाता था, ठीक है। इस्माइल श्रॉफ का भी हुआ है, बॉलीवुड डायरेक्टर थे। जे जे ईरानी भी हैं, स्टील मैन ऑफ इंडिया उन्हें कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्टील मैन ऑफ इंडिया उन्हें कहा जाता है, ध्यान रखना है बच्चों, ठीक है। स्टील मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। तो J J Irani steel man of India, Ismail Shroff Bollywood director, Tulsa Toti जो है भारत के क्या है बच्चों? विंडमैन। मुलायम सिंह यादव उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री, ठीक है बच्चों, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री। हाल ही में किसानों की मदद के लिए किस प्रदेश ने हिमकैड योजना शुरू की है? बहुत बार आता है बच्चों ये हिमकैड, ये हिमकैड जो है बहुत बार आता है और ये हिमाचल प्रदेश की योजना है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश की। तो ये क्या बताती है बच्चों? किसानों को बेहतर जल संरक्षण और फसल विविधीकरण, यानी एक बार कोई सी फसल दूसरी बार कोई सी फसल, इस तरह की खेती करने के लिए बच्चों लोगों से संपर्क करती है, उन्हें गाइड करती है योजना। हिमकैड योजना कहां की है? हिमाचल प्रदेश की है बच्चों। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने फुटबॉल फॉर ऑल कार्यक्रम शुरू किया है? क्या उड़ीसा के ने बच्चों? उड़ीसा ने फुटबॉल की जो संस्कृति है उसको जमीनी स्तर तक लाने के लिए, जमीनी स्तर तक लाने के लिए बच्चों ये फुटबॉल फॉर ऑल जो है इसकी शुरुआत की है। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की कमान संभालने वाली पहली यूरोपीय महिला। अंतरिक्ष में एक स्टेशन बना हुआ है बच्चों, अमेरिका रूस जिसे चलाते रहे हैं अंतरिक्ष से संबंधित चीजों की खोज करने के लिए। दूसरा स्टेशन ऐसा चाइना बना रहा है। तो जो पहला स्टेशन था इसकी कमान संभालने वाली पहली यूरोपीय महिला कौन है? सामंथा क्रिस्टोफेरेटी। किसने चौथे हेली इंडिया समिट, हेलीकॉप्टर के यूज से संबंधित, हेलीकॉप्टर को बढ़ावा देने से संबंधित बच्चों हेली इंडिया समिट, इसको बच्चों उद्घाटन किया था। तो जो हमारे नागरिक उड्डयन मंत्री हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, उन्होंने किया था बच्चों। इस बार की थीम क्या थी? Helicopters for last mile connectivity, यानी लास्ट मील तक भी कनेक्टिविटी पैदा करने के लिए किसका यूज किया जाए? हेलीकॉप्टर का। देश के 50वें चीफ, अ, जो सीजेआई हैं वो कौन है? वो कौन है बच्चों? डी वाई चंद्रचूड़, भारत के 50वें, ठीक है। धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। उनचासवें कौन से थे? यू यू ललित। क्या नाम था उनका? यू यू ललित बच्चों। भारत का पहला कडावुर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य, इसकी रक्षा के लिए जो आपको दिख रहा है कडावुर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य किसने, किसने बच्चों बनाने की घोषणा की है? क्या तमिलनाडु ने की है? बिल्कुल तमिलनाडु ने की है बच्चों। किसने? तमिलनाडु ने की है। पीएम डिवाइन योजना जो हाल ही में चर्चा में थी किस क्षेत्र के लिए है? पीएम मतलब प्रधानमंत्री, डीईवी मतलब डेवलपमेंट, आई मतलब इनिशिएटिव और एनई मतलब नॉर्थ ईस्ट के लिए, फॉर नॉर्थ ईस्ट। तो ये जो है बच्चों उत्तर पूर्वी क्षेत्र के लिए ये योजना चली है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस कब मनाया जाता है? 13 अक्टूबर को मनाया जाता है। आपदा न्यूनीकरण यानी जो आपदा कोई भी आए उसको कम से कम करने के लिए दिवस मनाया जाता है, ठीक है बच्चों। 2022 का जापान ओपन पुरुष एकल किसने जीता? क्या बच्चों टेलर फ्रिट्ज ने? क्या टेलर फ्रिट्ज ने जीता? तो बच्चों जापान ओपन किसमें खेला जाता है? टेनिस में खेला जाता है। जापान ओपन टेनिस में खेला जाता है और ये टेलर फ्रिट्ज नाम के खिलाड़ी ने जीता था बच्चों। किसने जीता था? टेलर फ्रिट्ज ने। भारतीय निवेशकों की मदद के लिए किस देश में एक फास्ट ट्रैक तंत्र यानी फास्ट ट्रैक मैकेनिज्म स्थापित किया जाएगा जो कि भारतीय इन्वेस्टर्स की वहां पर मदद करेगा? तो वो किया जाएगा कहां पे? क्या संयुक्त अरब अमीरात में? बिल्कुल। हिंदू मंदिर कहां बना था? संयुक्त अरब अमीरात में, बिल्कुल। भारत से बाहर पहला आईआईटी भारत कहां बनाएगा? तो वो भी यूएई में ही बनाएगा बच्चों भारत से बाहर। सुल्तान अ मेमोयर, इस पुस्तक के लेखक कौन है? वसीम अकरम। आप जानते होंगे बच्चों, जो भी इंटरनेशनल क्रिकेट के आज तक के सबसे महान गेंदबाज हुए हैं, उन कुछ गिने चुने गेंदबाजों में वसीम, वसीम अकरम का नाम आता है। और बच्चों ये वसीम अकरम जो हैं, ये इन्होंने पुस्तक लिखी है सुल्तान अ मेमोयर, ठीक है। सुल्तान, स्विंग के सुल्तान भी कहा जाता था, स्विंग बहुत करवाते थे। और ये पाकिस्तान के हैं। कहां के हैं? पाकिस्तान के बच्चों। इकसठवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहां हुई? आपसे पूछा जाएगा कि भाई 2022 में इकसठवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहां पे हुई? बंगलुरु में हुई। कहां पर? बंगलुरु में। इसमें पुरुष वर्ग किसमें किसने जीती बच्चों ये चैंपियनशिप? सेना ने, सर्विसेज। सेना जो है वो तीनों को मिला के सर्विसेज कहा जाता है। और महिला वर्ग का खिताब जीता है रेलवे ने। किसने? रेलवे ने। गुजरात के सूरत में राष्ट्रीय खेलों के जो समापन हुआ बच्चों, उसमें बेस्ट पुरुष खिलाड़ी कौन रहे? राष्ट्रीय खेलों के जो समापन में बेस्ट पुरुष खिलाड़ी, जल्दी बताओ, क्या साजन प्रकाश रहे? बिल्कुल साजन प्रकाश। और महिलाओं की श्रेणी में हर्षिका रामचंद्रन। जो सूरत में राष्ट्रीय खेलों का समापन हुआ बच्चों, इसमें ध्यान रखना है बेस्ट खिलाड़ी पुरुषों में साजन प्रकाश, महिलाओं में हर्षिका रामचंद्रन बच्चों, ठीक है। और आपको ध्यान रखना है कि पदक तालिका में इसमें सबसे ऊपर कौन रहा? पदक तालिका में सेवा, सर्विसेज, सेना भी कह सकते हो, सेवा भी कह सकते हो, ठीक है। सर्विसेज जो है ये फर्स्ट नंबर पे रही। जैसे एथलेटिक्स में भी कहां पर रही थी बच्चों, ये पहले नंबर पे। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक की जो वार्षिक बैठकें होती हैं, तो भाई जहां पर ये हैं ऑफिस वहीं तो होंगी बैठक, जहां ये है वहीं होंगी, ध्यान रखना है। तो ये वॉशिंगटन में हुई इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और विश्व बैंक की जो बैठकें हुई हैं, ठीक है। चलो, आईटीबीपी का नया महानिदेशक, आईटीबीपी लगती है चीन सीमा पर, और चीन सीमा पर कोई दया नहीं दिखानी, अनीश दयाल है ना, अनीश दयाल बने हैं आईटीबीपी के, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं बच्चों? सुजॉय लाल थाउसेन। सुजॉय लाल थाउसेन बने हैं सीआरपीएफ के नए महानिदेशक बच्चों। किस राज्य सरकार ने एसटी जो आरक्षण है वो 6 से बढ़ाकर 10% कर दिया है? क्या तेलंगाना ने? क्या तेलंगाना ने? बिल्कुल तेलंगाना ने। ये जो है बच्चों केसीआर है, तेलंगाना के क्या है ये पहले ही चीफ मिनिस्टर हैं, ठीक है। केसीआर क्या नाम है? केसीआर। तो ध्यान रखना है आपको कि तेलंगाना ने 6% से 10% कर दिया है एसटी का आरक्षण। कौन सा राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह 2 से 8 अक्टूबर तक मनाया गया? तो बच्चों ये अड़सठवां राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह 2 से 8 अक्टूबर तक मनाया गया भारत में, और ये अड़सठवां था। लीड्स, लीड्स मतलब बच्चों logistic ease across different state, एक रिपोर्ट है लॉजिस्टिक इंडेक्स इसे बोल सकते हैं, यानी कोई चीज रखनी है, ले जानी है, लानी है, उसके लिए जैसे कोई बिजनेस से संबंधित है ना, कोई चीज ले जानी लानी रखनी रख रखाव के लिए, तो वो जगह जहां सबसे बढ़िया है, जो बेस्ट जगह उसके लिए हो, उसके लिए बोलेंगे लॉजिस्टिक इंडेक्स, उसके लिए एक आता है, उसमें पहले नंबर पे है बच्चों आंध्र प्रदेश। इस बार कौन है? आंध्र प्रदेश है इसमें पहले नंबर पर। आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप शॉटगन में भारत कौन से स्थान पर रहा बच्चों? पिछले साल हुई थी पांचवें नंबर पे, पिछले साल हुई थी इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन की। अभी भी वर्ल्ड कप चल रहा है, आपको पता होगा, अभी भी चल रहा है बच्चों वर्ल्ड कप। तो पिछले बार इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन की विश्व चैंपियनशिप हुई थी शॉटगन की, है ना, शॉटगन की विश्व चैंपियनशिप हुई थी, उसमें भारत पहले नंबर पे नहीं पांचवें पे रहा था, इटली पहले पे बच्चों। आईसीसी किसके साथ मिलकर लैंगिक समानता को बढ़ावा देगी? लैंगिक समानता जानते हो, जेंडर इक्वलिटी का मतलब है पुरुष और महिलाओं को बराबर मानना, तो यूनिसेफ के साथ मिलकर, किसके? यूनिसेफ। महिला एशिया कप के फाइनल में भारत ने महिलाओं का एशिया कप जीता है बच्चों। क्या जीता है? महिलाओं का एशिया कप भारत ने जीता है। फाइनल में भारत ने जीता है बच्चों, कौन से, कौन सी बार जीता है? सातवीं बार जीता है, ठीक है, सातवीं बार जीता है। एशिया कप में हमने किसने हराया? हमने किसे हराया? श्रीलंका को हराया बच्चों। किसको? श्रीलंका को। कौन से देश ने इंटरपोल की नब्बेवीं महासभा की मेजबानी की है? तो भारत ने नई दिल्ली में इंटरपोल इंटरनेशनल पुलिस की क्या की है बच्चों? नब्बेवीं महासभा की मेजबानी भारत ने की है, याद रखना है। भारत अफ्रीका रक्षा संवाद, यानी भारत ने दो अफ्रीका के रक्षा मंत्री हैं उनकी मेजबानी की, साथ में उसी टाइम पे हमारी डिफेंस एक्सपो भी हुआ। डिफेंस एक्सपो जो कि दो साल में एक बार होता है, दो साल में एक बार होता है डिफेंस एक्सपो बच्चों। तो ये साथ में ये भी आयोजित किया गया। ये कहां पर किया गया? गुजरात के गांधीनगर में। कहां? गुजरात के गांधीनगर में बच्चों, ठीक है, कहां पे? गुजरात के गांधीनगर में। <laughs> कौन सा राज्य हिंदी भाषा में एमबीबीएस शुरू करने वाला देश का पहला राज्य है? मध्य प्रदेश बना है हिंदी भाषा में एमबीबीएस शुरू करने वाला देश का पहला राज्य। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस आईआईटी में परम कामरूप सुपर कंप्यूटर की सुविधा शुरू की है? जल्द बताओ। क्या बच्चों गुवाहाटी में, आईआईटी गुवाहाटी में, गुवाहाटी में परम कामरूप नाम का बच्चों, ठीक है, सुपर कंप्यूटर जो है उसकी शुरुआत की गई है आईआईटी गुवाहाटी में। इराक के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? जल्दी बताओ भाई। इसमें मैंने आपको बताया था कि जो राशिद अलवी हैं तो पाकिस्तान के क्या हैं? पाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं राशिद। आवाज में दिक्कत बच्चों?
अब ठीक है आवाज? देखना जरा, आवाज ठीक है अभी? ठीक है आवाज? जल्दी से बताओ, अभी ठीक है? हेलो, अभी भी, अभी भी एक बार और देखना, देख बच्चों अभी ठीक है? जल्दी बताओ एक बार, अगर ठीक है तो एक बार थम्स अप कर दो बच्चों। चलो बहुत बढ़िया, चलो ठीक है। हाँ तो देखो पिछले सवाल पे, पिछले से अगर बिगड़ी हो तो बच्चों आईआईटी, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस आईआईटी में परम कामरूप नाम के एक सुपर कंप्यूटर की सुविधा शुरू की है? तो आईआईटी गुवाहाटी में शुरू की है, ठीक है। इराक के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इराक के नए राष्ट्रपति बने हैं बच्चों अब्दुल लतीफ राशिद। अगर बात करें राशिद अलवी तो पाकिस्तान के हैं, कहां के हैं? पाकिस्तान के नए राष्ट्रपति हैं राशिद अलवी बच्चों। इब्राहिम रईसी ईरान के हैं, कहां के हैं? ईरान के हैं इब्राहिम रईसी। और बेंजामिन नेतन्याहू पीएम है, कहां के? फिलहाल पीएम है बच्चों, कहां के हैं ये? ये पीएम है इजराइल के। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में बल्क ड्रग पार्क, यानी ड्रग यानी जहां पर बड़ी मात्रा में बच्चों औषधियां दवाइयां बनाई जाएंगी, बड़ी मात्रा में औषधियां बनाई जाएंगी, तो हिमाचल प्रदेश में बल्क ड्रग पार्क की क्या की गई है? शुरुआत की गई है बच्चों। ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है भारत 121 देशों में कौन से स्थान पे है? 107वें पे। 121वें नंबर पे कौन से है देश है बच्चों? यमन है। यानी सबसे ज्यादा हालत खराब इसमें किसकी बताई गई है? यमन की बताई गई है बच्चों, ठीक है, यमन की बताई गई है। पब्लिक अफेयर इंडेक्स में कौन सा राज्य सबसे ऊपर है? यानी पब्लिक से संबंधित जो चीजें हैं <laughs> जो लोगों को सुविधाएं देने के मामले में पहले नंबर पे कौन सा राज्य है बच्चों? हरियाणा पहले नंबर पे है, ठीक है। ये कौन देता है रैंकिंग? बेंगलुरु में एक पब्लिक अफेयर सेंटर है, पीएसी, पब्लिक अफेयर सेंटर है, वो ये रैंकिंग देता है। तीसरा विश्व कुचिपुड़ी नाट्योत्सव कहां शुरू हुआ है बच्चों? विश्व कुचिपुड़ी नाट्योत्सव, तो आपको पता है वैसे कुचिपुड़ी क्या है? एक कुचिपुड़ी है बच्चों एक क्लासिकल डांस, ठीक है, क्लासिकल डांस है ये आंध्र प्रदेश का। तो ये शुरू हुआ है कहां? विजयवाड़ा में। कहां? विजयवाड़ा। 17 अक्टूबर 2022 को पीएम मोदी ने किस राज्य में मुख्यमंत्री अमृतम आयुष्मान कार्ड जो है उनका वितरण शुरू किया? मुख्यमंत्री अमृतम आयुष्मान कार्ड तो ये हरि, कहां पे, हरियाणा में या गुजरात में? गुजरात में शुरू किया बच्चों। कहां? गुजरात में। साल 2012 में जो गरीबी रेखा से नीचे आते थे उनके लिए योजना शुरू की गई है बच्चों, ठीक है, उनके लिए। और दो लाख तक का इसमें हेल्थ कवर दिया गया है। कितने लाख तक का? दो लाख तक का हेल्थ कवर इसमें दिया गया है बच्चों। छह से सोलह अक्टूबर 2022 तक एशियाई वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप हुई बच्चों। छह से सोलह अक्टूबर यानी अक्टूबर 2022 में जो एशियन बच्चों वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप हुई उसमें भारत की तरफ से बस एक पदक जीता गया। वो किसने जीता? हर्षदा गरुड़ ने। किसने? हर्षदा गरुड़ ने बच्चों। केंद्र सरकार भारतीय भाषाओं में पर्याप्त अध्ययन सामग्री तैयार करने के लिए कितने बच्चों लैंग्वेज सेंटर बना रहा है? कितने भाषा का केंद्र, जो भारतीय भाषाएं हैं उनमें पर्याप्त पढ़ने का मटेरियल उपलब्ध हो। तो क्योंकि बाईस भारत में भाषाएं हैं, कितनी? बाईस भाषाएं हैं भारतीय, जो कि हमारी आठवीं अनुसूची में है संविधान की, ठीक है, संविधान की जो एट्थ शेड्यूल है उसमें है ये आठ, याद रखना है, ठीक है। चलो तो ये हो गया। किस कंपनी ने भारत की पहली एल्यूमिनियम फ्रेट ट्रेन रेक विकसित की है? एल्यूमिनियम का जो आपका बच्चों कंपनी जो होता है ना, रेल, रेल की जो क्या होती है, जो एक डब्बा होता है तो लोहे का होता है, एल्यूमिनियम रैक बनाया है। फ्रेट माने माल ढुलाई के लिए। ये बहुत मामलों में क्या रहेगा, बेहतरीन रहता है बच्चों, पर्यावरण के हिसाब से भी ये बेहतरीन रहता है। तो ये, ये बनाया है किसने? हिंडाल्को ने। किसने बनाया है? हिंडाल्को ने ये बनाया है, इस तरह का बनाया है, ध्यान रखना है। चलो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में डेब्यू करने वाले सबसे युवा खिलाड़ी रहे हैं अयान खान। अयान खान जिन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में डेब्यू किया, यानी पहला, पहली बार खेले टी ट्वेंटी में, सबसे कम उम्र में खेले, अयान खान इनका नाम है बच्चों। बंधन बैंक ने ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया है? तो बंधन बैंक ने बनाया है बच्चों सौरव गांगुली को, ठीक है। बीसीसीआई के पूर्व प्रमुख, फॉर्मर चीफ हैं ये, किसके? बीसीसीआई के पूर्व प्रमुख रहे हैं। अब तो इनकी जगह कौन आ गए हैं? रोजर बिन्नी, ठीक है। अब कौन आ गए हैं? रोजर बिन्नी बीसीसीआई के चीफ अभी बन गए हैं, इनकी जगह याद रखना है। चलो बच्चों, तो <coughs> कैरम चैंपियनशिप हुई बच्चों, वर्ल्ड कैरम चैंपियनशिप, तो भारत ने पुरुष वर्ग का भी खिताब जीता और महिला वर्ग का भी खिताब जीता। तो कैरम चैंपियनशिप का पुरुष वर्ग का और महिला वर्ग का दोनों खिताब किसने जीते? भारत ने। विश्व टीम टेबल टेनिस चैंपियनशिप, यानी विश्व टीम टेबल टेनिस चैंपियनशिप जिसमें टीम खेलती है बच्चों, ध्यान रखना है, तो वो ही उसमें पुरुष वर्ग का भी विजेता चीन। महिला वर्ग का भी विजेता चीन, याद रखना है। विश्व टीम यानी टीम लेवल की वर्ल्ड की टेबल टेनिस चैंपियनशिप हुई तो ये चीन ने जीता है। किसने जीता है? चीन ने जीता है। बच्चों फीफा का अंडर 17 महिला वर्ल्ड कप हुआ, भारत में हुआ था। कहां पे हुआ था? भारत में, आपको पता होगा। स्पेन ने जीता। किसने जीता? स्पेन जीता इसमें, है ना, स्पेन जीता था। इसका शुभंकर जो है वो क्या है? सवाल बन सकता है, इसका शुभंकर क्या है बच्चों? तो इसका शुभंकर है ये बच्चों ईभा। ईभा है क्या? एक एशियाई टाइगर है। इसका शुभंकर है ईभा और ये एक एशियाई टाइगर है। क्या है बच्चों? एक एशियाई टाइगर है ये ईभा जो है। चलो, किस देश के लेखक शेहान करुणा तिलका को अपने उपन्यास के लिए 2022 का बुकर प्राइज मिला है? तो बुकर प्राइज दिया गया है बच्चों श्रीलंका के शेहान, किसको बच्चों? शेहान करुणा तिलका को। पचास हजार पाउंड की राशि मिलती है। पुस्तक कौन सी लिखी है इन्होंने? The seven moons, the seven moons of Maali Almeida, the seven moons of Maali Almeida इनकी पुस्तक है बच्चों। जो केंद्रीय रेल मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव, उन्होंने भारत का पहला एल्यूमिनियम माल ढुलाई रैक जो हिंडाल्को ने बनाया था, कहां से शुरू किया? भुवनेश्वर से शुरू किया। कहां से? भुवनेश्वर से बच्चों। किस देश ने भारत से छह भारतीय बाइसन को स्थानांतरित करने का अनुरोध किया है? तो बाइसन क्या होता है देखो, बाइसन जो है बच्चों इस तरह का जीव है बाइसन, ठीक है। तो ये छह बाइसन मंगाए हैं किसने? श्रीलंका ने, क्योंकि वहां पर इनका अस्तित्व खतरे में है बच्चों, ठीक है, अस्तित्व खतरे में, गायब हो गए थे ये, वहां अस्तित्व है ही नहीं इनका। तो ये जो है बाइसन मंगाए हैं श्रीलंका ने, है ना, भारत से छह बाइसन। जैसे हमने नामीबिया से क्या मंगाए बच्चों? टाइगर, चीता, ठीक है, हमने चीता जो मंगाए हैं। महिला इंडियन प्रीमियर लीग किस वर्ष आयोजित की जाएगी? तो आपको पता है अब तो ये इस साल आयोजित की जा रही है, चार मार्च से शुरू होगी, है ना, चार मार्च से शुरू होगी 2023 में पहली डब्ल्यूपीएल। और इसके कौन बने हैं बच्चों टाइटल स्पॉन्सर? टाटा जो है इसके टाइटल स्पॉन्सर रहेंगे विमेन प्रीमियर लीग के। सबसे महंगी खिलाड़ी इसमें स्मृति मंधाना बिकी है। कौन? स्मृति मंधाना की जो नीलामी लगी है, बोली लगी है अपने टीम के साथ उन्हें जोड़ने के लिए, वो सबसे ज्यादा लगी है बच्चों। मेंस बैलन डी ओर अवार्ड 2022, तो बैलन डी ओर मिला था बच्चों करीम बेंजेमा को। किसको मिला? करीम बेंजेमा को मिला है बच्चों बैलन डी ओर। इन्हें कौन सी बार मिला? पहली बार ही मिला। सबसे ज्यादा बैलन डी ओर किसने जीता हुआ है? सबसे ज्यादा जीता हुआ है बच्चों ये लियोनेल मेसी ने। किसने? मेसी। मेसी ने सबसे ज्यादा बार जीता है बैलन डी ओर अवार्ड। और महिला वर्ग में किसको मिला है 2022 का बैलन डी ओर? एलेक्सिया पुटलेस को। किसको बच्चों? एलेक्सिया पुटलेस को मिला है महिला वर्ग में। बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं बच्चों? रोजर बिन्नी बने हैं बीसीसीआई के नए अध्यक्ष। कटी बिहू कब मनाया गया? तो इस बार मनाया गया 18 अक्टूबर को बच्चों। असम का त्योहार है कटी बिहू बच्चों, ठीक है। कटी बिहू कंगाली बिहू नाम से भी जाना जाता है। जब बिल्कुल कंगाली आ जाती है बच्चों घर में, तब के लिए, इसलिए कंगाली बिहू, यानी जिस टाइम पे फसल वगैरह होती नहीं है उनके पास, ठीक है, तो ये हो जाएगा कटी बिहू बच्चों, ठीक है। चलो, किस देश के वैज्ञानिकों ने देश के टेनिस स्टार नोवाक जोकोविच के नाम पर एक बीटल का नाम रखा है? तो बीटल का नाम रखा गया है नोवाक जोकोविच के नाम पर, किसने रखा है? सर्बिया ने रखा है बच्चों। किस प्रसिद्ध अमेरिकी इतिहासकार को सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार दिया गया है? तो ये दिया गया है, जल्दी बताओ किसको, क्या ये बच्चों किसको दिया गया है, किसको दिया गया है? क्या ये बारबरा मेटकाफ को दिया गया है? क्या बारबरा मेटकाफ को? बिल्कुल बारबरा मेटकाफ को बच्चों किस, कौन सा पुरस्कार दिया है? अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय ने अपने संस्थापक सर सैयद अहमद खान के नाम पर जो पुरस्कार दिया जाता है सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार, उससे सम्मानित किया है, ठीक है, उससे सम्मानित किया है बच्चों। किस पूर्व भारतीय राष्ट्रपति को प्रतिष्ठित अणुव्रत पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो एपीजे अब्दुल कलाम जो हैं उनको अणुव्रत पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। क्या की गई है? एपीजे अब्दुल कलाम जो है उनको दिया जाएगा बच्चों ये पुरस्कार, अणुव्रत पुरस्कार। किसने केंद्र सरकार के पेंशन भोगियों के जीवन में सुगमता लाने के लिए बच्चों एक single integrated pensioners portal Bhavishya launch किया है? भविष्य क्या है? एक पेंशन से जुड़े हुए लोगों के लिए पोर्टल है। क्या है? पेंशन से जुड़े हुए लोगों के लिए एक पोर्टल है बच्चों, और ये लॉन्च किया गया है डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा बच्चों, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जो है आईएसए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है, उसके अध्यक्ष और सह अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो भारत और फ्रांस को इसका अध्यक्ष और सह अध्यक्ष बनाया गया है बच्चों, ठीक है, भारत और फ्रांस को। नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स, यानी हमारी जो बच्चों समुद्री विरासत जो है, जो हमारी समुद्री विरासत है, उसके लिए एक बनाया जा रहा है एक कॉम्प्लेक्स, वो कहां पर बनाया जा रहा है बच्चों? वो कहां पर बनाया जा रहा है बच्चों? वो बनाया जा रहा है क्या महाराष्ट्र में या तमिलनाडु में या गुजरात के लोथल में? तो गुजरात के लोथल में, क्योंकि हमारी पुराने समय से लोथल जो है हमारा बंदरगाह भी रहा था। कब? जो अपने हड़प्पा वाली चीजें पड़ी होंगी ना, तो वहां बंदरगाह भी रहा था, इसलिए वहां पर यह बनाया जा रहा है बच्चों लोथल गुजरात में। सिंधिया संग्रहालय ग्वालियर में गाथा स्वराज की नाम की एक गैलरी का उद्घाटन किया गया है। किसने किया है बच्चों? तो वो किया है अमित शाह जो हैं। किसने बच्चों? अमित शाह आपके गृह मंत्री।
नामदफा राष्ट्रीय उद्यान में किसकी खेती अवैध घोषित कर दी गई है? नामदफा जो नेशनल पार्क है उसमें बच्चों बड़ी इलायची की, बड़ी इलायची की जो खेती है उसको अवैध घोषित कर दिया गया है। आपसे पूछा जाएगा ये नामदफा नेशनल पार्क कौन से में है? अरुणाचल प्रदेश में है बच्चों। कहां है? अरुणाचल प्रदेश में है नामदफा नेशनल पार्क। भारत सरकार के नए रक्षा सचिव, नए जो हमारे डिफेंस सेक्रेटरी कौन बने हैं बच्चों? वो बने हैं अरमाने गिरधर। यानी बच्चों जो पाकिस्तान है ना उसके अरमान, उसके अरमान ही रखे रह जाते हैं, क्योंकि अरमाने गिरधर हो गए हमारे डिफेंस सेक्रेटरी, डिफेंस सेक्रेटरी। बच्चों जो रोजाना क्लास लेते हैं ना उनको पता होगा कि हाँ, थोड़ी सी तेज हमारी क्लास चलती है, लेकिन उन्हें यह भी पता होगा कि उनकी भी हैबिट इतनी तेज पढ़ने की बन गई है अब कि वो ना जो दो घंटे में पढ़ते थे वो एक घंटे में पढ़ लेते हैं, कम से कम करंट अफेयर की बात करें तो। इसलिए जो नए बच्चे केवल मंथली ले रहे हैं, ये मंथली ऐसा नहीं है कि आप एक बार में कर जाओगे, एक बार में तो होगी नहीं। अगर आपने रोजाना की क्लास नहीं ली तो आप एक बार में से नहीं कर सकते हो किसी भी कीमत पे, या आपको दो से तीन बार पढ़नी पड़ेगी। किसी किसी बच्चे को दो से तीन बार, किसी को हो सकता है चार बार भी पढ़नी पड़े। तो मैं इसलिए कहूंगा कि भाई ये जो है जैसे भी मैं पढ़ा रहा हूं आप ऐसे पढ़ो, एक बार, दो बार, तीन बार वीडियो देखनी पड़ेगी जिन्होंने पहले नहीं देखा। यानी एवरेज वही आ जाना है, तीन चार, तीन, दो ढाई घंटे की वीडियो चार बार देखेंगे तो दस घंटे है ना। तो यानी मतलब टाइम लगता है चीजों को याद करने में, पर स्पीड यही आपकी भी हो जाएगी, आप चिंता मत करो, ये ज्यादा स्पीड नहीं है, धीरे धीरे ही है। चलो बच्चों, तो <laughs> नए रक्षा सचिव हो गए हैं अरमाने गिरधर। भारतीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष, सिंपल है, इसमें देखो कुछ समझना ही नहीं है तो जल्दी जल्दी करो इसको। मल्लिकार्जुन खड़गे बने हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, कौन बने बच्चों? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, याद रखना है। सुल्तान ए मेमोयर नाम की पुस्तक वसीम अकरम ने लिखी है, ये मैंने करा दिए। आगे देखो बच्चों, विश्व team table tennis championship, world की जो टीम की टेबल टेनिस चैंपियनशिप होती है, पुरुष वर्ग का विजेता चीन, महिला वर्ग का चीन। बच्चों अंडर 17 जो फीफा का महिला वर्ल्ड कप भारत में हुआ उसमें शुभंकर यानी मैस्कट कौन है? ईभा है बच्चों, है ना। फ्रांसीसी open badminton tournament, badminton tournament एक फ्रेंच ओपन होता है, एक फ्रेंच ओपन होता है बच्चों, वो फ्रेंच ओपन तो होता है किसका? टेनिस का, है ना। एक फ्रांसीसी ओपन होता है बैडमिंटन टूर्नामेंट, तो उसमें डबल्स का खिताब यानी दो खिलाड़ी दो खिलाड़ी के खिलाफ खेलते हैं, वो किस किसने जीता था ये आपको याद रखना है। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने, चिराग शेट्टी की जोड़ी ने बच्चों। 36वें राष्ट्रीय खेलों में सबसे कम उम्र के पदक विजेता शौर्यजीत खैर, शौर्यजीत खैर 10 साल के करीब की उम्र है केवल इनकी, 10 साल, और इन्होंने पदक तब जीता जब इनके बच्चों जो प्रो, इनके जो प्रतियोगिता थी, उस प्रतियोगिता से कुछ दिन पहले ही, बहुत जल्दी ही, उससे कुछ ही दिन पहले इनके पिताजी की मृत्यु हो गई थी। तो एक बच्चे ने बच्चों खुद को, है ना, खुद को जो है टूटने नहीं दिया उनकी मौत के बाद भी, और मेडल जीता, सबसे कम उम्र के पदक विजेता बनकर दिखाया। क्योंकि असलियत में माँ बाप भी तो यही चाहते हैं कि कुछ अच्छा करे बच्चा, तो वो नहीं है, उसके पिताजी चले गए छोड़ के। तो उसने कहा कि कम से कम उनकी जो इच्छा थी उसे मैं पूरी करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो इतना छोटा सा बच्चा शौर्यजीत खेर, शौर्य, देखो शौर्य और जीत दोनों ही इसके नाम में है ना, शौर्य और जीत, है ना, शौर्य भी इसके नाम में है, जीत भी इसके नाम में है, तो इसे हरा भी कोई कैसे सकता है, ठीक है बच्चों। चलो ये हो जाएगा कांस्य पदक। एशिया का सबसे बड़ा बच्चों संपीड़ित बायोगैस संयंत्र, आपसे पूछेगा एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट, कोई गणित इसमें जोड़ना नहीं है, सिंपल याद करना है बस आपको। क्या पंजाब में बन रहा है? बिल्कुल पंजाब में बन रहा है बच्चों, सबसे बड़ा पंजाब के संगरूर में कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट सबसे बड़ा एशिया का, कहां का? एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट बन रहा है कहां पे? पंजाब के संगरूर में। प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में मिशन लाइफ लॉन्च किया है? मिशन लाइफ का मतलब है लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरमेंट, यानी एनवायरमेंट के लिए लाइफ स्टाइल को हमें अपनी को बदलना है, बदलना है बच्चों। तो ये जो है शुरू किसके द्वारा किया गया है? ये गुजरात में पीएम मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया था, ठीक है, गुजरात में लॉन्च किया गया था पर्यावरण की रक्षा के लिए। विश्व सांख्यिकी दिवस, विश्व सांख्यिकी दिवस हमारा जो है वो हमारा अपना नहीं पूछ रहे ना, नेशनल नहीं, ये विश्व का पूछ रहे हैं, और ये मनाया जाता है 20 अक्टूबर को बच्चों। क्या 20 अक्टूबर को? क्योंकि सांख्यिकी में होता है डेटा, डेटा का पूरी दुनिया में जो महत्व है उसे समझाने के लिए ये मनाया जाता है बच्चों, ठीक है। चलो, freedom house internet freedom index में भारत की रैंकिंग इस बार बच्चों इक्यावन चली गई थी। कितनी? इक्यावन। पिछले बार कितनी थी? उनचास। इस बार बच्चों जो इंटरनेट की फ्रीडम के मामले में भारत इक्यावनवें स्थान पे बच्चों, ठीक है। चलो, प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना किस केंद्रीय मंत्रालय से संबंधित है? तो सिंपल सी बात है बच्चों, उर्वरक तो किससे होगी? फर्टिलाइजर वाली तो फर्टिलाइजर से ही संबंधित होगी, ठीक है, फर्टिलाइजर वाली तो फर्टिलाइजर से ही संबंधित होगी बच्चों। वन नेशन वन फर्टिलाइजर योजना भी इस बार लॉन्च की गई, वन नेशन वन फर्टिलाइजर, ठीक है। और बच्चों इसमें भारत नाम का, भारत नाम का ब्रांड फर्टिलाइजर का शुरू किया गया। <coughs> किस नाम का? भारत नाम का ब्रांड फर्टिलाइजर का शुरू किया गया, आपको याद रखना है। मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस कहां का है? गुजरात का है बच्चों, है ना, गुजरात का है। इसके लिए बच्चों वर्ल्ड बैंक ने और जो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक है, इन दोनों ने कितने करोड़ का ऋण दिया है? पिछहत्तर सौ करोड़ का ऋण दिया है। जो स्कूलों में बुनियादी ढांचा है, जो स्कूलों के लिए जरूरी चीजें हैं, उनके निर्माण के लिए बच्चों स्मार्ट क्लासरूम बनेगा, लैब बनेंगी, उन सब के लिए दिया गया है बच्चों, ठीक है। टोटल खर्चा इसमें क्या आएगा? लगभग दस हजार करोड़ रुपए। कितने? दस हजार करोड़ रुपए अगले पांच सालों में, जिसमें से पिछहत्तर सौ करोड़ रुपए का ऋण गुजरात सरकार को मिला है बच्चों। क्रिस ग्रीको रोमन रेसलर ने अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में भारत के लिए पहला पदक जीता है बच्चों। तो साजन भानवाला ने जीता है। किसने जीता है? साजन भालवान, भानवाला ने अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में क्या जीता है? ये पदक जीता है, याद रखना है। भारत के किस चावल को विश्व में नंबर एक बासमती चावल ब्रांड के रूप में मान्यता हुई है? मान्यता मिली है तो ये मिली है बच्चों इंडिया गेट बासमती चावल को। किसको? इंडिया गेट बासमती चावल को। पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहां आयोजित किए गए हैं बच्चों? मध्य प्रदेश में आयोजित किए गए, ठीक है। पहली बार खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2018 में, कहां पे? 2018 में नई दिल्ली में। निहोंशु, निहोंशु नाम का एक पेय पदार्थ है बच्चों, एक पेय पदार्थ है निहोंशु नाम का, उसके लिए जीआई टैग मांगा है भारत में पहली बार किसी ने, पहली बार भारत में किसी ने मांगा है जीआई टैग, और वो जापान ने मांगा है बच्चों। किसने? जापान ने मांगा है। किस देश के लोगों को यूरोपीय संसद के शीर्ष सम्मान Sakharov prize for freedom of thoughts, बच्चों Sakharov prize for freedom of thoughts बहुत महत्वपूर्ण है। ये पुरस्कार कौन देता है आपसे पूछा जाएगा, यूरोपीय संसद ये देती है। Sakharov prize for freedom of thoughts किसके द्वारा? यूरोपीय संसद के द्वारा दिया जाता है। और बच्चों ये किस देश के लोगों को इस बार ये दिया गया है? यूक्रेन के लोगों को। किसको? यूक्रेन के लोगों को ये दिया गया है, ठीक है, यूक्रेन के लोगों को दिया गया है। भारत में पुलिस स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? तो बच्चों क्या इक्कीस अक्टूबर को? इक्कीस अक्टूबर को क्या पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है? बिल्कुल, इक्कीस अक्टूबर को भारत में पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है। इसरो किस वर्ष चंद्रयान तीन लॉन्च करने की योजना बना रहा है? तो इसरो बना रहा है बच्चों चंद्रयान तीन, जल्दी बताओ तेईस में, तेईस में कब? तेईस में मना रहा है बच्चों, क्या तेईस में मना रहा है। दो हज़ार तेईस फीफा महिला वर्ल्ड कप का शुभंकर क्या है? फीफा, फीफा जो है बच्चों दो हज़ार बाईस में तो अभी जो वर्ल्ड कप जो है बच्चों पुरुषों का खेला गया, तेईस में महिलाओं का खेला जाएगा। इसका क्या रहेगा? तजुनी। इसका रहेगा बच्चों तजुनी, इसका मस्कट रहेगा तजुनी। और बाईस वाले का लाइव था, क्या था? बाईस वाले का लाइव बच्चों, ठीक है। ये जो है कहां पे है ये बच्चों? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में खेला जाएगा दो हज़ार तेईस का ये जो वर्ल्ड कप है, ध्यान रखना है। कहां पे खेला जाएगा? ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में। और 22 का कहां पे खेला गया था? कतर में खेला गया था। कहां पर? कतर में खेला गया था बच्चों, ठीक है। चलो, कहां पे खेला गया था? कतर में। <coughs> अगला क्वेश्चन है हमारा, किस प्लेटफॉर्म ने भारत में अपना पहला ग्रीन डेटा सेंटर लॉन्च किया है? तो फोन पे ने किया है। भारत में अपना पहला ग्रीन डेटा सेंटर किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है बच्चों फोन पे ने। किस राज्य सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए एक पैनल का गठन किया है? तमिलनाडु सरकार ने किया है। गिद्ध हमारे इकोसिस्टम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों। आप पढ़ते हो जब एनवायरमेंट, आप पढ़ते हो जब जीव विज्ञान, आपने देखा होगा, तो उसके लिए एक संरक्षण केंद्र बनाने की किसने की है घोषणा? तमिलनाडु सरकार ने की है बच्चों। कौन सी राज्य सरकार संपूर्ण टैक्सी उद्योग के लिए एक ऐप लॉन्च करेगी? तो गोवा की सरकार। गोवा की सरकार बच्चों एप्लीकेशन लेके आएगी जिसमें पूरे राज्य में जितने भी टैक्सी चालक हैं सब उस पर रजिस्टर कराएंगे, ठीक है, सब रजिस्टर कराएंगे। इसको कहा जाएगा गोवा टैक्सी। क्या बच्चों? गोवा टैक्सी इसको कहा जाएगा, याद रखना है। भारत और किस देश के बीच बीओपी कृष्णा यानी बॉर्डर आउटपोस्ट कृष्णा का उद्घाटन किया गया है? भारत और इसके देश के बीच एक क्या बनाई है बच्चों? एक पोस्ट। पोस्ट का मतलब क्या है? पोस्ट का मतलब ऐसी पोस्ट नहीं, पद। पोस्ट मतलब जहां पे क्या हो, बैठ के आप क्या करोगे, खड़े होके बैठ के क्या करोगे, निगरानी रखोगे चारों तरफ। तो वो किसके? बांग्लादेश के साथ बनाई है भारत ने, बांग्लादेश के साथ। 10 लाख नौकरी देने के लिए रोजगार मेले का शुभारंभ किसने किया? पीएम नरेंद्र मोदी ने शुरुआत की थी बच्चों धनतेरस के मौके पर। कब? धनतेरस के मौके पर। चीन में पार्टी के जो संस्थापक थे माओ त्से तुंग, उनके बाद तीसरे कार्यकाल के लिए बच्चों कम्युनिस्ट पार्टी के पहले नेता कौन बने हैं? कम्युनिस्ट पार्टी में जो है चीन की, उसने आज तक दो ही नेताओं को तीसरे कार्यकाल की अनुमति दी है। एक तो जिस जिसने बच्चों ये जो पार्टी बनाई थी उनका नाम था माओ त्से तुंग, और दूसरे शी जिनपिंग, है ना, शी जिनपिंग याद रखना है। भारत के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम, माइग्रेशन माने जब एक आदमी दूसरी जगह जाता है, चाहे रोजगार की तलाश में, चाहे पढ़ाई के लिए, चाहे किसी और काम के लिए, तो माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम बनेगा पहला मुंबई में, ठीक है, मुंबई में, जो बताएगा कि वहां से कितने लोग बाहर गए, कितने लोग वहां आए, इन सबको ट्रैक करेगा, जिससे कि उनसे संबंधित कोई योजना बनाई जाए तो आसानी से बनाई जा सके बच्चों, ठीक है। चलो, अन्ना मे वोंग किस देश की मुद्रा पर आने वाली पहली एशियाई अमेरिकी महिला बनेंगी बच्चों? पहली एशियाई अमेरिकी महिला, यानी अमेरिका में जाके उन्होंने नागरिक नागरिकता ले ली थी वो एशिया की, तो अन्ना मे वोंग जो है ये अमेरिकी मुद्रा पर आएंगी। कहां आएंगी बच्चों? अमेरिकी मुद्रा पर आने वाली पहली एशियाई अमेरिकी। सातवां आयुर्वेद दिवस, जल्दी बताओ बच्चों, क्या 23 अक्टूबर या 24 अक्टूबर? 23 अक्टूबर। आयुर्वेद दिवस की थीम आपसे पूछी जा सकती है, हर दिन हर घर आयुर्वेद, हर दिन हर घर आयुर्वेद बच्चों। बंगाल की खाड़ी में एक विकसित हुआ बच्चों क्या चक्रवात सीतांग, सीतांग का जो नाम है वो किस देश ने रखा था? क्या थाईलैंड ने रखा था? जल्दी बताओ, क्या थाईलैंड ने रखा था? बिल्कुल थाईलैंड ने रखा था बच्चों। राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार 2021 का और 2022 का, <laughs> यानी जो बौद्धिक चीजें ज्यादा करता है ऐसा संस्थान जो ज्यादा बौद्धिक चीजों में इन्वॉल्व होता है, ज्यादा चीजों का पेटेंट करवाता है, तो वो किसको मिला है बच्चों? तो आईआईटी मद्रास बौद्धिक चीजों में ज्यादा आपको मिलेगा हर बार, ठीक है। तो 2021 का, 2022 का जो राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार किसको मिला है? आईआईटी मद्रास को मिला है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का राज्य पक्षी है? जल्दी बताओ, क्या राजस्थान का तो नहीं है? क्या राजस्थान का है बच्चों ग्रेट इंडियन बस्टर्ड? बिल्कुल, बहुत कम ऐसे पक्षी बचे हैं, लेकिन ये जो है कहां का है? राजस्थान का स्टेट बर्ड है। The cricket association for the blind, आपको पता है बच्चों जो अंधों के लिए यानी नेत्रहीनों के लिए जो हो रहा था क्या बच्चों, एक वर्ल्ड कप, उसके ब्रांड एम्बेसडर कौन बने थे? यानी जो अंधेपन के शिकार हैं, जिन्हें दिखाई नहीं देता है या बहुत कम जो है, बहुत हल्का सा कोई दिखाई भी देता है, तो, तो उन लोगों का जो वर्ल्ड कप था बच्चों नेत्रहीनों का, उसके ब्रांड एम्बेसडर कौन बने थे? वो युवराज सिंह बने थे बच्चों। कौन? युवराज सिंह। जून 2023 में चंद्रयान 3 कौन लॉन्च करेगा? हमारा तो भाई एक ही है, इसरो, ठीक है, ISRO Indian space research organisation यही करने वाला है लॉन्च। जॉर्जिया मेलोनी, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, किस देश की पहली महिला पीएम बनी है? तो इटली की पहली महिला पीएम बनी है बच्चों जॉर्जिया मेलोनी, ठीक है, इटली रोम याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 में। कब? 24 अक्टूबर 1945 में, इसलिए इसी दिन यूएन डे मनाया जाता है। भारत की स्थायी प्रतिनिधि संयुक्त राज्य में कौन है? रुचिरा कंबोज है बच्चों। कौन है? रुचिरा कंबोज। किस देश ने अनुवांशिक रूप से संशोधित भारतीय सरसों की प्रजाति ब्रेसिका जंकिया की बच्चों अभी खेती शुरू की है, कॉमर्शियल खेती? क्या ये ऑस्ट्रेलिया ने शुरुआत की है? बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया ने शुरुआत की है। ये जेनेटिकली मॉडिफाइड यानी जिसकी जीन में कुछ बदलाव कर दिया गया हो, तो जीएम फसल इनको बोला जाता है। तो भारतीय सरसों की जो जीएम मॉडि यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड जो सरसों है भारत की, उसकी खेती किसने शुरू की है? ऑस्ट्रेलिया ने शुरू की है बच्चों। किस राज्य ने बच्चों के खिलाफ साइबर अपराधों को रोकने के लिए कुंजप, कुंजप जल्दी बताओ, क्या कर्नाटक ने, क्या केरल ने, क्या कर्नाटक ने या केरल ने? तो केरल ने शुरुआत की है कुंजप मोबाइल ऐप की, ठीक है, कुंजप मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। इसके माध्यम से बाल शोषण यानी बच्चों का जो एक्सप्लॉइटेशन होता है, चिल्ड्रन जो हैं जिनका एक्सप्लॉइटेशन होता है, उसकी सूचना दी जा सकती है। मुख्यमंत्री हैं पिनराई विजयन, याद रखना है। किस राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्राप्तकर्ता बंगाली फिल्म निर्देशक का निधन अभी हो गया था? तो पिनाकी चौधरी का। किसका? पिनाकी चौधरी। काशिल, काशी तमिल संगमम इस कार्यक्रम को किस मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया गया है? काशी और तमिल का संगम, यानी जो तमिलनाडु और काशी के बीच में पुराने सांस्कृतिक संबंध थे उनको दोबारा से जीवित करने के लिए ये जो है शुरुआत की गई। और ये किसके द्वारा बच्चों? क्या संस्कृति मंत्रालय, क्या शिक्षा मंत्रालय? तो ये शिक्षा मंत्रालय की पहल है। किसकी? शिक्षा मंत्रालय की। From dependence to self reliance, यानी पहले हम किसी पे डिपेंड थे, अब सेल्फ रिलायंस, अब हम आत्मनिर्भर हैं। तो ये वाली जो किताब लिखी है ये भारत के पूर्व आरबीआई गवर्नर रहे हैं और नाम है उनका डॉक्टर बिमल जालान। क्या नाम है? डॉक्टर बिमल जालान। बच्चों हाल ही में फिपरेसी द्वारा सत्यजीत रे की कौन सी जो फिल्म है उसे सर्वश्रेष्ठ भारतीय फिल्म घोषित किया गया है? यही बच्चों एक ये संस्था है, इसके द्वारा सत्यजीत रे जिन्हें ऑस्कर का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिला था बच्चों, तो उनकी कौन सी मूवी को बेस्ट भारतीय मूवी आज तक की घोषित किया गया है? तो यह है पथेर पांचाली। क्या नाम है? पथेर पांचाली। कौन देश के सबसे उदार परोपकारी, यानी जिन्होंने सबसे ज्यादा क्या दिया है बच्चों, सबसे ज्यादा दिया है जिन्होंने क्या? दान, तो शिव नादर बने थे पिछले साल के लिए। कौन? शिव नादर बच्चों। कहां पर विश्व स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण का आयोजन है? तो आपको पता है ना, महाराष्ट्र में मुंबई में विश्व स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण, तो बच्चों ये कहां पे? महाराष्ट्र मुंबई में। मिनिकॉय थुंडी बीच और कदमत बीच, जिन्हें ब्लू फ्लैग बीच की सूची में जोड़ा गया। ब्लू फ्लैग बीच किनको बोला जाता है? जो लगभग 33 फैक्टर देखे जाते हैं बच्चों, 33 फैक्टर देखे जाते हैं जिनमें बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कितना सफा रहता है वो बीच, है ना, जहां से आगे जाना खतरे से खाली नहीं है, वहां पर कुछ लगाया हुआ है या नहीं, कपड़े वगैरह चेंज करने के लिए आपने जो वॉशरूम वगैरह मतलब चेंज रूम वगैरह बना रखे हैं या नहीं। तो ऐसे 33 फैक्टर देखे जाते हैं और उन फैक्टरों पर क्या अगर खरा उतरता है कोई बीच तो उसे ब्लू फ्लैग बीच का दर्जा मिलता है। तो जो हमारा लक्षद्वीप का, लक्षद्वीप के जो दो द्वीप हैं बच्चों, मिनिकॉय थुंडी बीच और कदमत बीच, इनको ब्लू फ्लैग बीच का दर्जा दिया गया। कौन देता है? फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंट एजुकेशन। कोई सरकारी संस्था नहीं है, कोई यूएन की संस्था नहीं है, बस ऐसे ही एक प्राइवेट संस्था है, तो ये देती है। और <coughs> अब हमारे यहां कितने हो गए ब्लू फ्लैग बीच? कुल मिला के 12 हो गए हैं। कितने? 12 बच्चों। कौन सा देश कॉप 27 का मेजबान? तो आपको पता है पिछले साल कॉप 27 हुआ मिस्र में, और 2023 में क्या हो रहा होएगा? 2023 में कॉप 28 होएगा, है ना, और वो कहां पर? यूएई में। कहां पर? यूएई में होना है।
सैटर्न अवार्ड्स 2022 में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म का अवार्ड किसको मिला है? तो ट्रिपल आर को मिला है बच्चों, ठीक है, ट्रिपल आर को मिला। लॉस एंजलिस में होते हैं ये। पचासवें क्या एनिवर्सरी सैटर्न अवार्ड, पचासवें अवार्ड थे सैटर्न अवार्ड। इसमें <coughs> बेस्ट इंटरनेशनल मूवी का पुरस्कार किसको मिला? ट्रिपल आर को मिला बच्चों। किस राज्य का नव वर्ष बेस्तु बरस 26 अक्टूबर को मनाया गया? तो ये अक्टूबर छोड़ दो, बेस्तु बरस किसका नव वर्ष है? तो क्या गुजरात का है? गुजरात का है बच्चों। और खासतौर पे व्यापारी, व्यवसायी वगैरह इस दिन अपनी पुरानी बहियों को बदल के नई बही ले आते हैं, उनके लिए खासतौर पे ये नव वर्ष है बच्चों, ठीक है। चलो अगला सवाल है हमारा, इन 2023 में इंटरपोल महासभा की मेजबानी कहां होगी? आपको पता है पिछले साल यानी 2022 में तो भारत में हुई, ठीक है, नब्बेवीं महासभा थी। इस बार इक्यानवेवीं महासभा क्या वियना में होगी? क्या वियना में होगी? बिल्कुल वियना में होगी बच्चों इक्यानवेवीं महासभा, ठीक है। <coughs> चलो इक्यानवेवीं। कहां के सांसद ने मैं भी सुभाष अभियान शुरू किया है? लद्दाख के जो सांसद हैं उन्होंने बच्चों, क्या नाम है उनका? जामयांग सेरिन नामग्याल। जामयांग सेरिंग नामग्याल जो हैं लेह से, उन्होंने मैं भी सुभाष नाम का जो है बच्चों शुरुआत की अभियान। ये क्या बताएगा कि स्वतंत्रता संग्राम में सुभाष चंद्र बोस जी का जो योगदान था उसके बारे में जागरूकता ये पैदा कर, करेगा, ठीक है, जागरूकता। कौन सा ब्रांड भारत में एक अरब डॉलर का भी बना है हाल ही में? स्प्राइट बना है बच्चों। कौन? स्प्राइट बना है। किस देश की संसद में पहली बार महिला सांसदों की संख्या पुरुषों से ज्यादा? तो ये तो भाई कहां की मैं? न्यूजीलैंड की में, है ना। न्यूजीलैंड ही वो देश था जिसने महिलाओं की महिलाओं की जो बच्चों सैलरी थी वो सब जितनी बच्चों पुरुषों की थी उसके बराबर की थी, है ना। बीसीसीआई क्रिकेट वाली जैसे, जिसके बाद में बीसीसीआई ने भी कर दी थी, ठीक है। तो महिलाओं की जो सैलरी बराबर की थी किसने की थी बच्चों? इसी ने की थी, याद रखना है, ठीक है। न्यूजीलैंड ने सबसे पहले की थी, याद रखना है आपको। हाल ही में किस क्षेत्रीय गुट के साथ भारतीय संबंधों की तीसवीं वर्षगांठ मनाई गई है? तो भारत ने आसियान के साथ 2022 में अपने संबंधों की तीसवीं वर्षगांठ मनाई थी भारत ने, किसके साथ? आसियान के साथ बच्चों। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन है एक इकाओ, कहां पर है बच्चों? इकाओ जो है कहां पर है? मॉन्ट्रियल कनाडा में, ठीक है, मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका मुख्यालय है। तो इसकी एक समिति होती है वायु परिवहन समिति, वायु परिवहन समिति इसकी होती है, वायु परिवहन समिति यानी एयर ट्रांसपोर्ट कमेटी। तो बच्चों उसके अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारत की तरफ से डॉक्टर शेफाली जुनेजा को अध्यक्ष बनाया गया बच्चों, अध्यक्ष बनाया गया। भारत ने दूसरी बार ही इसकी अध्यक्षता की है।
28 साल बाद ये की है बच्चों। इस कमेटी की अध्यक्षता भारत के द्वारा 28 साल बाद हुई है। ट्विटर का अधिग्रहण किसने किया है? तो ट्विटर का अधिग्रहण किया 44 अरब डॉलर में किसने? एलन मस्क ने बच्चों। किसने? एलन मस्क ने। कौन सा एयरपोर्ट दुनिया के 10 सबसे बिजी एयरपोर्ट में शामिल हुआ? तो बच्चों दिल्ली का जो एयरपोर्ट है वो 10वें नंबर पे सबसे बिजी एयरपोर्ट बना, ठीक है, दुनिया का 10वां सबसे बिजी। किसने भारतीय पुरुष और महिला क्रिकेटरों के लिए समान वेतन की घोषणा की? तो बीसीसीआई ने समान वेतन की घोषणा की थी, ध्यान रखना है। सिम्बेक्स भारत और किस देश के बीच में होने वाला एक समुद्री अभ्यास है? ध्यान रखना, सिम्बेक्स सिंगापुर इंडिया मैरीटाइम यानी समुद्री है ये। तो बच्चों ये सिंगापुर के साथ भारत का होता है। किसके? सिंगापुर। एविएशन एनालिटिक्स कंपनी है एक, उसके अनुसार दुनिया का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा अक्टूबर 2022 तक कौन सा था? तो बच्चों Hartsfield Jackson Atlanta International Airport, Hartsfield Jackson Atlanta International Airport कहां पर है? अमेरिका में है। यह सबसे ज्यादा बिजी हवाई अड्डा था। विश्व हिंदी सम्मेलन की मेजबानी करने वाला प्रशांत क्षेत्र का पहला देश पैसिफिक ओशन में जो पड़ता है, तो फिजी में हुई है बच्चों, कहां पे? 15 से 17 फरवरी 2023 तक 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन। पहला नागपुर में हुआ था, कहां? 1975 में, 1975 में। 11वां हुआ था मॉरिशस में, कहां बच्चों? 11वां मॉरिशस में। ये है फिजी, याद रखना है, ये फिजी है यहां पर, याद रखना है बच्चों। कौन सी राज्य सरकार साइबर इंटेलिजेंस यूनिट स्थापित करेगी? तो महाराष्ट्र की सरकार करेगी। साइबर क्राइम से क्या करने के लिए बच्चों? साइबर क्राइम से लड़ने के लिए, ठीक है, साइबर क्राइम के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए महाराष्ट्र सरकार करने वाली है। चिनाब व्हाइट राफ, वाटर राफ्टिंग महोत्सव शिवनोट कहां पर शुरू हुआ? चिनाब नदी पे बच्चों आपको पता है चिनाब नदी कहां पर है। चिनाब व्हाइट वाटर राफ्टिंग महोत्सव शुरू हुआ शिवनोट, वो कहां पर? जम्मू कश्मीर में शुरू हुआ था। कहां? जम्मू कश्मीर में। कश्मीर में आयुष उत्सव का उद्घाटन किसने किया? तो बच्चों आयुष से संबंधित मंत्री कौन है? ठीक है, सर्वानंद सोनोवाल। बंदरगाह के मंत्री भी यही हैं और आयुष मंत्रालय के भी यही हैं। सर्वानंद सोनोवाल बंदरगाह के भी हैं और आयुष मंत्रालय के भी हैं, तो इन्होंने शुरू किया, याद रखना है, ठीक है। भारत की वायुसेना ने किस देश के साथ जोधपुर में एक बच्चों किस देश के साथ जोधपुर में एक अभ्यास किया? तो देखो जोधपुर में गरुड़ जो है, कौन सा? गरुड़ नाम का अभ्यास हुआ था। गरुड़ का सातवां संस्करण, क्या? गरुड़ का सातवां संस्करण शुरू हुआ था बच्चों, है ना। तो भारत किसके साथ करता है? फ्रांस के साथ करता है। देश का 33वां हाथी रिजर्व कौन सा है जिसे हाल ही में केंद्र सरकार से मंजूरी मिली थी? तो तराई है क्या वो? तराई हाथी रिजर्व, बिल्कुल तराई हाथी रिजर्व बच्चों, ठीक है। चलो, हाल ही में जारी की गई टाइम 100 नेक्स्ट की सूची में कौन भारतीय शामिल कौन भारतीय शामिल है? टाइम हंड्रेड नेक्स्ट, यानी अगले सौ लोग जो जिनका फ्यूचर बहुत ब्राइट है, जो आगे चल के बच्चों बहुत बड़े बिजनेसमैन, जिनका बहुत बड़ा नाम होने की उम्मीद है, तो वो कौन है? आकाश अंबानी है। कौन है बच्चों? आगे चार हिस्से हैं, ये चार जगह थी जिन्हें रूस ने अपना घोषित कर दिया। रूस ने कहा ये हमारे क्षेत्र हैं, तो ये कहां के थे बच्चों? क्योंकि रूस और यूक्रेन के घोषित कर दिया किसने? रूस ने। शस्त्र रामानुजन पुरस्कार 2022 के लिए किसे मिला था बच्चों? युनकिंग तांग को। किसको? युनकिंग तांग को। रोड सेफ्टी वर्ल्ड लेजेंड्स ने, किसने? इंडिया लेजेंड्स ने। उसके कप्तान कौन थे? सचिन तेंदुलकर। ठीक है, तो रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज का खिताब सचिन तेंदुलकर ने जीता था बच्चों, याद रखना है। भारत निर्वाचन आयोग, भारत का जो निर्वाचन आयोग है उसने ऑल इंडिया रेडियो के साथ एक मतदाता जागरूकता यानी वोटर्स को अवेयर करने के लिए एक किया, जिसका मतदाता जंक्शन। कितनी सीरीज, कितने बच्चों इसमें कड़ी एपिसोड आएंगे? बावन एपिसोड इसमें आएंगे। कितने? बावन। एक से सात अक्टूबर 2022 तक कहां पर पंद्रहवां अंतर्राष्ट्रीय सूफी रंग महोत्सव। तो सूफी से संबंधित जगह कौन सी है? अजमेर। सूफी से संबंधित जगह कौन सी है? अजमेर। तो सिंपल सी बात है, ये कहां पे होगा? वर्ष 2022 के लिए बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार। बिहारी पुरस्कार आपको पता ही होगा किस क्षेत्र में दिया जाता है बच्चा, है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। कब से दिया जा रहा है? जिसने राजस्थानी भाषा व्यक्ति होना चाहिए। ठीक है, तो ये मिला है कांकरिया को। किसको? मधु कांकरिया को। आईबीएसएफ वर्ल्ड बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में, वर्ल्ड बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में तक कहां पर सतत पर्वतीय विकास शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया? बच्चों सतत पर्वतीय विकास यानी पर्वतीय विकास के लिए जो पर्वत से संबंधित जो है विकास है उसके लिए सम्मेलन हुआ। कहां पर बच्चों? लेह में हुआ। कहां पर? लेह में। टाइम्स हायर एजुकेशन जो इसने भी नहीं है, सत्रह सौ निन्यानवे में भारत के कितने हैं? पिछहत्तर हैं, याद रखना है, बेंगलुरु। लेकिन सबसे ऊपर कौन सा है? ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय। कौन सा? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है बच्चों? तो पांच अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है। किस राज्य में पहली बार पीएसी का बटालियन बनी है? उत्तर प्रदेश। लुब्रिकेंट्स एक कंपनी है गल्फ ऑयल लुब्रिकेंट्स, उसने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बत्ती मंधाना को बनाया है बच्चों? FIH player of the year पुरुष वर्ग, और बच्चों दूसरे पुरुष में कौन? पीआर श्रीजेश। फेलिस अल्बर्स को मिला, ठीक है, फेलिस अल्बर्स महिलाओं में, यानी चार में से तीन भारत के जीतने वाले थे खिताब, ठीक है। बेन बर्नाके डगलस डायमंड और फिलिप डायविक को किस क्षेत्र में नोबेल दिया? तो बच्चों इनको अर्थशास्त्र में। सौर ऊर्जा संचालित गांव बना है, ये मेहसाणा जिले में है। कहां पर? गुजरात में बच्चों। कहां? गुजरात में। किस शहर ने वर्ल्ड ग्रीन 22 जीता है? तो हैदराबाद ने जीता है वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 बच्चों, ठीक है। 20 अक्टूबर से वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन, वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन शुरू हुआ था कहां पर? बांग्लादेश में बच्चों। कहां पे हुआ था ये? बांग्लादेश में। भारत किस राज्य में हो रहा है? तो जल्दी बताओ, क्या वो तमिलनाडु में या आंध्र प्रदेश में? तमिलनाडु या आंध्र प्रदेश? तो तमिलनाडु में पहला लिफ्ट पुल जो है बनाया जा रहा है भारत का, ठीक है। कहां पे? तमिलनाडु में। दुनिया की सबसे ऊंची शिव प्रतिमा, शिव प्रतिमा कहां बनी है? जल्दी बताओ बच्चों। क्या सबसे ऊंची भगवान शिव की प्रतिमा, नाम क्या दिया गया उसको? विश्व स्वरूपम, विश्व स्वरूपम उसको नाम दिया गया है। तीन सौ उनहत्तर फीट ऊंची है। कितनी है? 300, इसलिए ये तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। ऑपरेशन गरुड़ आई से जुड़ा हुआ है, ठीक है। जो भी होती है ड्रग्स वगैरह की, उसके खिलाफ शुरू किया गया ऑपरेशन गरुड़। किसने शुरू किया गया बच्चों? किसके द्वारा? सीबीआई के द्वारा। हिमाचल प्रदेश ने पुलिस की सहायता के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? क्या सत्यनिष्ठा ऐप लॉन्च किया है? सत्यनिष्ठा ऐप लॉन्च किया गया है। इसके द्वारा बच्चों पुलिस की सहायता के लिए ये क्या करेगा? अपराधियों का एक डेटाबेस तैयार करेगा, अपराधियों का एक डेटा पूरी तरह से कंप्रीहेंसिव तैयार करेगा, इससे यूज किया जा सकता है आगे, ठीक है। चलो, हाल ही में 400 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? टी ट्वेंटी, चाहे वो आईपीएल का हो चाहे किसी भी लेवल का हो, तो 400 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने बच्चों? रोहित शर्मा बने हैं, ठीक है। 4000 टी ट्वेंटी रन बनाने वाले भारत के कौन बने थे? विराट कोहली, लेकिन वो इंटरनेशनल रन थे। कैसे? टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 4000 रन विराट कोहली बच्चों बने हैं, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, हाँ ये हो गए बच्चों पार्ट वन। पार्ट वन कर लिया। <coughs> जो पार्ट टू है मुश्किल से 20-25 मिनट का है, एक बार देख लीजिए। जब आप रिवीजन करेंगे ना इस क्लास का, तो अगर पार्ट वन का दो बार करेंगे तो पार्ट टू का बस एक ही बार करना, इतना ही उसकी इंपॉर्टेंस है, ठीक है। और लगभग जब इस वीडियो को बने हुए, यानी अक्टूबर की वीडियो है, नवंबर दिसंबर, यानी जून जुलाई के बाद इसको सेकंड पार्ट को आप करो तो कर लेना, वरना मत करना बेशक। जून जुलाई तक ही बस इसके आने की संभावना रहेगी ज्यादा, ठीक है। चलो बच्चों देख लेते हैं जल्दी से, हाल ही में किसने <laughs> लोकनायक जयप्रकाश नारायण की एक 14 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? तो ये किया है अमित शाह, जो गृह मंत्री हैं, ठीक है। कहां पर? बिहार के सारण जिले में लोकनायक जयप्रकाश नारायण जो हैं उनकी 14 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है।
ठीक है, चलो लोक नायक जयप्रकाश नारायण। किस वैश्विक ब्लॉक ने क्रिप्टो एसेट रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क बनाया है? यानी जो क्रिप्टो करेंसी से संबंधित चीजों को रेगुलेट करेगा वो बनाया गया है किसके द्वारा बच्चों? वो किसके द्वारा बनाया गया है? वो OECD के द्वारा बनाया गया है, ठीक है, OECD, organisation for economic cooperation and development. तो क्रिप्टो करेंसी से संबंधित जो सूचना है उनके आदान प्रदान के लिए ये बनाया गया है। विद्युत एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रियों का राजस्थान में तो नहीं हुआ था, राजस्थान में हुआ बच्चों विद्युत और न, ठीक है, है ना, राजस्थान के उदयपुर में। कौन सांसद आईपीयू पैनल में शामिल हुई है? इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन। आईपीयू एक यूनियन है जिसमें 15 सदस्य रहते हैं बच्चों इंटरनेशनल लेवल के, तो उसमें भारत की एक सांसद शामिल हुई हैं, उनका नाम क्या है? अपराजिता सारंगी उनका नाम है, ठीक है, अपराजिता। अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया जाता है 17 अक्टूबर को। कब? 17 अक्टूबर को बच्चों। जो स्टीड फास्ट नून है वो किसका अभ्यास है? किसका परमाणु अभ्यास है? स्टीड फास्ट नून बच्चों किसने घोषणा की है? तो नेशनल गोल्फ टूर्नामेंट जीता है बच्चों। तो गगनजीत भुल्लर नाम के गोल्फ खिलाड़ी हैं। गगनजीत भुल्लर का संबंध किससे बच्चों? जो मिल्खा सिंह थे एथलेटिक्स भारत के, उनके बेटे थे बच्चों जीव मिल्खा सिंह, तो इनका संबंध गोल्फ से, गोल्फ से। इनके नाम पर एक टूर्नामेंट जो है चंडीगढ़ में जी Milkha Singh invitational golf tournament, वो गगनजीत भुल्लर ने जीता है। अदिति अशोक का संबंध भी किससे है बच्चों? अगर पूछा जाए तो इनका संबंध भी गोल्फ से है। जल जीवन मिशन लक्ष्य प्राप्त करने वाला एकमात्र राज्य, जल्दी बताओ, क्या सिक्किम है या तमिलनाडु है? सिक्किम है या तमिलनाडु? तो बच्चों ये है तमिलनाडु। किसानों के लिए बहुत सारी पहल जो है, जिसमें भारत यूरिया बैग मैंने बताया था, वन नेशन वन फर्टिलाइजर, ये सब शुरू किसने किया था? पीएम मोदी ने शुरू किया था बच्चों। किसने? पीएम मोदी ने। किस नाम से यूरिया बैग? तो भारत नाम का यूरिया बैग भी लॉन्च किया गया था, ठीक है, भारत नाम का यूरिया बैग भी लॉन्च किया गया था। इंडिया पोस्ट, भारत का जो डाक का वेस्ट बंगाल सर्किल है, उसने राष्ट्रीय डाक सप्ताह के दौरान कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया? तो postman at door step, postman at door step जो है किया था बच्चों, ठीक है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किन फसलों के लिए एमएसपी को बढ़ाया बच्चों, ये भी महत्वपूर्ण सवाल है। तो ये जो रबी का जो सीजन चल रहा था ना, रबी का सीजन, तो उसमें बढ़ा गया एमएसपी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। कभी-कभी पूछ लेता है सबसे ज्यादा कौन सा बढ़ाया गया, तो मसूर में सबसे ज्यादा बढ़ोतरी की गई, मसूर में 500 रुपए क्विंटल की बढ़ोतरी की गई बच्चों। गेहूं की एमएसपी कितनी बढ़ाई थी? 110 रुपए। जौ की कितनी बढ़ाई थी? 100 रुपए, ठीक है, जौ की बढ़ाई थी 100 रुपए। एमएसपी वो दर है जिस पर कि जो सरकार है ना कम से कम उतनी कीमत पे करती है किसान से उसकी फसल लेने के लिए, खरीदने के लिए बच्चों, ठीक है। चलो, तो मसूर पे सबसे ज्यादा बाईसवां विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन दुबई में हुआ था। कहां पर? दुबई में हुआ था बच्चों। 19 अक्टूबर को गुजरात में इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव का उद्घाटन किसने किया? तस्वीर लगी हुई है, पीएम मोदी ने किया बच्चों। मेघा कयाक महोत्सव कहां का है? तो मेघालय का है। मेघा कयाक महोत्सव बच्चों कहां का है? मेघालय का। वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है बच्चों। कहां पर? मध्य प्रदेश में। पहला सरकारी अंग्रेजी माध्यम कॉलेज, राज्य का पहला सरकारी अंग्रेजी माध्यम कॉलेज किसके द्वारा शुरू किया गया? तो ये त्रिपुरा के द्वारा शुरू किया गया। त्रिपुरा में पहला है ना एमबीबीएस हिंदी में किसने शुरू किया? मध्य प्रदेश ने सबसे पहले शुरू किया बच्चों, याद रखना है, ठीक है। सबसे अधिक प्रदूषण फैलाने वाली औद्योगिक इकाइयों की सूची बनाएगा झारखंड और फिर उनको रिस्पॉन्सिबल ठहराएगा कि आपने सबसे ज्यादा प्रदूषण फैलाया है, अब आपकी ये जिम्मेदारी है। तो ये हो जाएगा बच्चों झारखंड। वैश्विक मीडिया और सूचना साक्षरता सप्ताह कब मनाया गया? बच्चों ये मनाया गया है 24 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक। Media and information literacy week बच्चों ये जो है मनाया गया किसके द्वारा? ये मनाया गया आ, कब? 24 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में। 24 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में। एफएटीएफ वो संस्था जो ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट लेके आती है बच्चों। ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान को बाहर निकाल दिया था, चार साल में पहली बार पाकिस्तान बाहर गया था बच्चों। लेकिन एक होती है ब्लैक लिस्ट जिसे बोला जाता है हाई रिस्क कंट्री, यानी जिनको यह माना जाता है कि ये आतंकवाद को बढ़ावा देते ही देते हैं, तो उसमें शामिल किया गया था किसको? म्यांमार को। उसमें पहले से ही कौन कौन देश शामिल हैं? उत्तर कोरिया और ईरान। उत्तर कोरिया और ईरान बच्चों। और ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान निकल गया था लेकिन तुर्की शामिल था, ठीक है, तुर्की उसमें शामिल था, किसमें? ग्रे लिस्ट में। अयोध्या दीपोत्सव में कितने लाख दिए जलाए गए? और वर्ल्ड रिकॉर्ड बना पंद्रह पॉइंट छिहत्तर लाख बच्चों, पंद्रह पॉइंट सात छह लाख। कौन सा देश चीन को पछाड़कर भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात बाजार, यानी जहां पर भारत कुछ भेजता है, एक्सपोर्ट करता है, तो चीन को पीछे छोड़कर नीदरलैंड तीसरे नंबर का। भारत सबसे ज्यादा चीजें भेजता है अमेरिका को, फिर बच्चों यूएई को, तीसरे नंबर पर चीन की बजाय कौन बन गया था? नीदरलैंड बन गया था। संपत्ति कर में राहत देने के लिए कहां पर उपराज्यपाल ने एक समृद्धि 2022-23 नाम की एक मुफ्त संपत्ति कर माफी योजना का शुभारंभ किया? यानी एक मुफ्त अगर आप पैसा जमा कर दोगे तो जो संपत्ति कर है, क्या है, जो आपका प्रॉपर्टी टैक्स है, वो जो है उसमें आपको छूट मिल जाएगी। तो ये शुरुआत की गई थी दिल्ली के उपराज्यपाल के द्वारा। किस देश ने मुंह के जरिए ली जाने वाली कोविड नाइनटीन वैक्सीन लॉन्च की? तो चीन ने लॉन्च की थी बच्चों, है ना, और हमने नेजल वैक्सीन लॉन्च की थी इनकोवैक। हमने यानी इंडिया ने इनकोवैक, भारत बायोटेक ने की थी बच्चों इनकोवैक। किस राज्य ने महिलाओं के अनुकूल पर्यटन, यानी ऐसे पर्यटन जो महिलाओं के लिए बहुत सुटेबल रहेगा, तो वो शुरुआत की किसने? केरल ने की। महिलाओं के अनुकूल पर्यटन किसने शुरुआत की बच्चों? केरल ने इसकी शुरुआत की थी। नासा का जो हालिया प्रोजेक्ट है ड्रैगन फ्लाई, वो किस ग्रह के चंद्रमा पर खोज करने के लिए है? तो ड्रैगन फ्लाई किसका है बच्चों? वो है नासा का क्या प्रोजेक्ट, और ये शनि ग्रह के, शनि ग्रह के चंद्रमा टाइटल, टाइटन पर पहुंचेगा। कहां पहुंचेगा? टाइटन पर पहुंचेगा ये बच्चों, 2034 तक पहुंचने की उम्मीद है, ठीक है। स्टॉर्म कोस्टर, जिसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड द्वारा विश्व का सबसे तेज वर्टिकल लॉन्च रोलर कोस्टर घोषित किया गया है, वो कौन से देश में स्थित है? यूएई। यूएई का बच्चों दुबई है ना, क्योंकि दुबई यूएई में ही है, तो यूएई आपसे पूछा जाए तो ठीक है, शहर पूछे तो दुबई बता देना, और अगर देश पूछे तो, अ, यूएई आएगा। जैसे हमारे सवाल में गलती से दोनों ऑप्शन हो गए हैं, तो दोनों ऑप्शन उसमें नहीं आएंगे, क्योंकि दुबई कहां आता है? दुबई आता है यूएई में। दुबई कौन सी जगह है? यूएई के अंदर ही जगह है दुबई, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, देश की सबसे बड़ी पुरुष प्रतियोगिता मिस्टर इंडिया किसने जीती थी? जल्दी बताओ बच्चों, क्या ये जीती विनीत शर्मा ने? बिल्कुल विनीत शर्मा ने बच्चों। आसरा पेंशन किस राज्य सरकार की है? क्या ये तेलंगाना की है? आसरा पेंशन तेलंगाना की है बच्चों। तो वृद्ध लोगों को पेंशन दी जाएगी, विधवाओं को, एड्स के जो रोगी हैं उनको दी जाएगी बच्चों। शारीरिक रूप से अक्षम व्यक्ति, यानी शारीरिक तौर पर जो ज्यादा मजबूत नहीं है उनको भी दी जाएगी, ये सब उनको दी जाएगी बच्चों, ठीक है। चलो ये दी जाएगी पेंशन। तो ये कौन सी नाम से है? आसरा पेंशन। ये कहां की है? तेलंगाना की है बच्चों। साइबर सुरक्षा अभ्यास पावर एक्स 2022 का आयोजन किसने किया? तो भारत में एक बच्चों क्या है, CERT, computer emergency response team, कहां की? इंडिया की। तो ये सीईआरटी इन जो है इसके द्वारा साइबर सुरक्षा अभ्यास पावर एक्स 2022 का आयोजन किया गया था, ध्यान रखना है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने उत्तर पूर्व के लिए एक नई योजना शुरू की है उत्तर पूर्व के लिए बच्चों, उसका नाम क्या है? प्रधानमंत्री विकास पहल। जैसे पीएम डिवाइन थी ना, वो भी कहां के लिए है? उत्तर पूर्व के लिए बच्चों। कौन सी? उत्तर पूर्व के लिए है पीएम डिवाइन। उसी तरह प्रधानमंत्री विकास पहल भी नॉर्थ ईस्ट के लिए है। किस राज्य सरकार ने औद्योगिक पार्क नीति लागू की है? तो झारखंड करेगा औद्योगिक पार्क बच्चों, ठीक है। 75 करोड़ रुपए तक की सब्सिडी दी जाएगी उन कंपनियों को जो एक औद्योगिक पार्क बनाएंगे। औद्योगिक पार्क का मतलब जिसमें बहुत सारी फैक्ट्रियां हों, कंपनी हो, दुनिया भर के रोजगार हों, उनके लिए बच्चों, ठीक है। तो ये किसके द्वारा? झारखंड सरकार की पहल है। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब? 10 अक्टूबर को। किसने लखनऊ में इंडियन रोड कांग्रेस का उद्घाटन किया? तो आपसे पहले तो पूछेगा इंडियन रोड कांग्रेस का उद्घाटन 2022।
में कहां हुआ? लखनऊ में हुआ। और रोड से संबंधित मंत्री हैं नितिन गडकरी। कौन? नितिन गडकरी। तो इन्होंने ही किया था बच्चों। महाकालेश्वर मंदिर मध्य प्रदेश के किस शहर में है? इसके लिए बच्चों एक इसका कॉरिडोर विकसित करने के लिए एक योजना शुरू की गई है, यानी इसके कॉरिडोर के विकास के लिए 850 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। तो ये कहां पर है? उज्जैन में है। कहां पर है? उज्जैन में। कौन सा राज्य चार बागवानी स्टेट स्थापित करेगा? पंजाब चार बागवानी स्टेट स्थापित करने वाला है बच्चों। पहला पक्षी उत्सव 2022 का कौन से केंद्र शासित प्रदेश में हुआ है? तो जम्मू कश्मीर ने अपना पहला पक्षी उत्सव शुरू किया था। कहां पर? पहलगाम में। कहां? पहलगाम में। ऑनलाइन जुए का निषेध और ऑनलाइन गेम का नियमन अध्यादेश 2022 किस राज्य में लागू हुआ? जो ऑनलाइन गेम से संबंधित ये मान सकते हो एक नियम कानून बना दिए गए, कायदे बना दिए गए, किसमें बनाए बच्चों? किसने बनाए हैं? तमिलनाडु ने बनाए हैं। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी सभा का मेजबान, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए की अभी पांचवी सभा हुई, इसका अध्यक्ष कौन है बच्चों? भारत है आईएसए का। इसका सह अध्यक्ष कौन है? कौन है? फ्रांस है बच्चों। इसकी पांचवी बैठक हुई, उसका मेजबान कौन था? भारत उसका मेजबान था। कौन से देश में फुटबॉल मैच के दौरान 174 लोगों की मौत हो गई थी? तो इंडोनेशिया में बच्चों फुटबॉल मैदान, फुटबॉल मैच के दौरान भगदड़ मच गई थी, उसमें 174 के करीब लोग और भी ज्यादा भी मर गए थे बाद में, संख्या थोड़ा बहुत ऊपर नीचे आ सकती है, ठीक है। चलो, तीसरी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जिसका उद्घाटन किया गया था अक्टूबर में किन शहरों के बीच? तो देखो ध्यान रखना है आपको, मुंबई और गांधीनगर के बीच में शुरू हुई थी। मुंबई और गांधीनगर वाली की खासियत क्या थी कि पहली ट्रेन थी जो दो राजधानियों के बीच में चली, पहली वंदे भारत जो दो राजधानियों के बीच में चली, और वो है गांधीनगर गुजरात की और मुंबई महाराष्ट्र की, ठीक है। पहली वंदे भारत चली थी नई दिल्ली और वाराणसी के बीच, और दूसरी चली थी नई दिल्ली और कटरा के बीच, ठीक है। दूसरी नई दिल्ली और कटरा के बीच में चली थी, याद रखना है। भारतीय संस्कृति संबंध परिषद, इसने संस्कृत को बढ़ावा देने के लिए कौन सी कंपनी के साथ भागीदारी की है? क्या गूगल के साथ की है बच्चों? क्या गूगल? बिल्कुल, भारतीय संस्कृति संबंध परिषद जो है आईसीसीआर, उसने बच्चों क्या किया है? उसने किसके साथ? गूगल के साथ मिलकर किसको बढ़ावा देने के लिए बच्चों? संस्कृत को बढ़ावा देने के लिए। संस्कृत को बढ़ावा देने के लिए कौन सी कंपनी के साथ उसने समझौता किया? गूगल के साथ समझौता किया था बच्चों। विश्व का पहला सीएनजी टर्मिनल कौन से भारतीय राज्य में बनेगा? तो वो गुजरात में बनेगा बच्चों। कहां पर? भावनगर में।
गुजरात के भावनगर में वर्ल्ड्स फर्स्ट सीएनजी टर्मिनल जो है उसका फाउंडेशन स्टोन यानी कि आधारशिला रखी गई बच्चों, ठीक है, उसकी आधारशिला रखी गई थी, याद रखना है, ठीक है। चलो, किसने भारत के शीर्ष 25 स्टार्टअप की सूची जारी की? तो लिंक्ड इन जो है उसने जो टॉप 25 स्टार्टअप है उनकी सूची जारी की थी। उसमें पहले नंबर पे कौन था? क्रेड। कौन सा बच्चों? क्रेड, जिसके माध्यम से बहुत सारे बिल वगैरह जो हैं पे किए जाते हैं, आपने सुना होगा इसके बारे में ना, क्रेड जो है। चलो, कौन सा शहर सूचना तक सार्वभौमिक पहुंच के लिए इंटरनेशनल डे पर एक सम्मेलन जो हुआ उसका मेजबान है? यानी conference on international day for universal access to information, इस पर बच्चों जो सम्मेलन जो हुआ था वो कहां पर हुआ था? तो वो ताशकंद में हुआ था। कहां पर? ताशकंद में हुआ था। इसका उद्देश्य था कि भाई सूचना पर सबका अधिकार है, वो सब तक मिलनी चाहिए, जो भी सूचना है वो सब तक पहुंचनी चाहिए बच्चों, ठीक है। चलो, अडानी ग्रीन ने भारत के किस शहर में दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र, यानी पवन ऊर्जा भी है उसमें, सौर ऊर्जा भी है, विंड एनर्जी भी है, सोलर एनर्जी भी है, तो ये संयंत्र चालू किया है अब किसने बच्चों? अडानी ग्रीन्स ने जैसलमेर में। कहां पर? जैसलमेर में 600 मेगावाट का रहेगा। कितने का? 600 मेगावाट का। विश्व विकास रिपोर्ट बहुत पूछा जाता है बच्चों, है ना। जैसे मानव विकास रिपोर्ट है, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट, ये किसके द्वारा जारी की जाती है? ये जारी की जाती है यूएनडीपी के द्वारा। और इसमें एक क्या आता है बच्चों? इसमें एचडीआई मानव विकास सूचकांक भी इसी के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो विश्व विकास रिपोर्ट किस संस्था के द्वारा जारी की जाती है? तो ये जारी की जाती है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। मानव विकास रिपोर्ट यूएनडीपी के द्वारा, विश्व विकास रिपोर्ट इसके द्वारा जारी की जाती है बच्चों, वर्ल्ड बैंक के द्वारा, याद रखना है। किस भारतवंशी को विश्व स्वास्थ्य संगठन के जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड में अमेरिका का रिप्रेजेंटेटिव नियुक्त किया गया है, अमेरिका का प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड में, उनका नाम क्या है? डॉक्टर विवेक मूर्ति उनका नाम है बच्चों, ठीक है। एक दिग्गज अभिनेता रहे हैं अरुण बाली। आपसे पूछा जाएगा हाल ही में अरुण बाली का निधन हो गया, वो किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? तो वो किससे बच्चों? अभिनेता थे, वो अभिनय के क्षेत्र से जुड़े हुए थे। उन्यासी साल की उम्र में निधन हुआ। साल आपसे नहीं पूछेगा, लेकिन आपसे पूछेगा किस क्षेत्र से वो जुड़े हुए थे, तो वो अरुण बाली जुड़े हुए थे किससे बच्चों? या पूछ सकता है हाल ही में एक दिग्गज अभिनेता का निधन हुआ, उनका नाम क्या है, तो अरुण बाली उसमें से एक आ जाएंगे बच्चों, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में समुद्री विवाद पर इजराइल और किस देश ने एक ऐतिहासिक समझौता किया है? तो लेबनान और इजराइल ने। किसने बच्चों? लेबनान और इजराइल ने एक समझौता किया है समुद्री विवाद पर। बच्चों फिर मैं बता दूं, आरडब्ल्यूए current affairs पे इसकी आपको PDF मिलेगी, ध्यान रखना है। दो पार्ट में PDF है, आपको दो से तीन बार, जिन्होंने पहले नहीं पढ़ी, दो से तीन बार जो है ये देखनी पड़ेगी आपको भी वीडियो जरूर। और जो बच्चे ऐसे हैं, क्योंकि मैंने ना लिखा हुआ कुछ ज्यादा भी है PDF में, लेकिन मैंने आपको वही चीजें बताई हैं क्लास में जो मोस्ट इंपोर्टेंट है, जिनका ज्यादा महत्व है, तो इसलिए एक दो बार वीडियो देख लेना जिन्होंने पहले नहीं देखी। बाकी जब भी वीडियो देखो एक बार ये देख लेना, इसमें से कुछ सवाल ऐसे होंगे जो आपको पूरी तरह से आते ही हैं, तो उनको बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं है। एक कॉपी लेना, उसमें देखना जिसमें भी कंफ्यूजन है, है ना, जो कंफ्यूजन है या जो बिल्कुल आपको नहीं आते जो है ना, या फिर आपके लिए बिल्कुल न्यू क्वेश्चंस हैं जो जिनमें आपको अभी कॉन्फिडेंस नहीं है, तो उनको आप टिक करते रहना। जैसे पांचवें नंबर का सवाल मुझे देखना है, आठवें नंबर का देखना है, ग्यारहवां देखना है, उन्नीसवां देखना है, तो उससे आपका उन सवालों को बार बार पढ़ने से टाइम बच जाएगा जो सवाल आपको अच्छे से आते हैं बच्चों, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। एमटीएस के लिए करंट अफेयर मैंने बताया था बच्चों पहले ही दिन कि कितना आएगा, वही चीज मेरी आज भी है। एक साल से पंद्रह महीने तक का करंट अफेयर किसी भी एग्जाम में एसएससी पूछ लेती है। कोई बहुत जो इंपॉर्टेंट चीज तो वो चार साल पुरानी भी पूछती है, लेकिन चार साल पुराना करंट अफेयर पढ़ना अब आसान है नहीं, ठीक है। तो इसलिए ये आप कम से कम एक साल पंद्रह महीने का तो देख लो, ठीक है। अभी के लिए इतना ही बच्चों, कोई और सवाल रहेगा तो हम बाद में बात करेंगे कल सुबह। ये क्लास इतनी रखते हैं, धन्यवाद।